Hello everyone, welcome to the channel. It's me Simran Sahni. So all the class 10 students, बिना कोई टाइम वेस्ट करे सबसे पहले तो कर दो इस वीडियो को लाइक, क्योंकि आज के सेशन में मैं आपको पढ़ाने वाली हूँ and footprints in detail.
First light
तो भाई जैसे कि आप लोगों का एग्जाम आ ही गया है, तो अगर आप इस वाले सेशन को अटेंड कर रहे हो तो ये बेस्ट तरीके से आपका टेंथ का इंग्लिश का सिलेबस जो है तुम्हारे दिमाग में बसने वाला है। ज़्यादा बातें फालतू करूंगी नहीं, ज़्यादा तुम्हारा टाइम वेस्ट करने में यहाँ बैठी नहीं हूँ, सीधा सीधा चैप्टर पढ़ा रही हूँ, दिमाग में सब कुछ कॉपी पेस्ट हो जाएगा जैसे आपके ट्वेल्थ वालों के साथ हुआ था। जब पेपर में मेरे इस सेशन को अटेंड करके आप आंसर्स लिख रहे होगे तो मेरी ही आवाज़ तुम्हारे दिमाग में गूंज रही होगी एंड स्मूथ लाइक बटर तुम्हारा एग्जाम जाने वाला है। तो अगर तुम्हें हंड्रेड ऑन हंड्रेड लाने हैं तो इस सेशन को अटेंड कर लो ज़रूर से, और अगर अपने दोस्तों की मदद करना चाहते हो अपने near one and dear ones की, तो उनके साथ शेयर भी कर दो, ठीक है जी। तो फर्स्ट स्लाइड से लेके फुटप्रिंट्स तक जल्दी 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 मैं बसा दूंगी तुम्हारे दिमाग के अंदर, और डाउट्स की तो कोई बात ही नहीं रहने वाली है, ठीक है। तो जल्दी से फायर इमोजी लगा दो जरा जल्दी से कमेंट सेक्शन में, क्योंकि अब आना है हमें फायर मोड के अंदर, करना है हमें लिटरेचर पे attack. First flight and footprints day करते हैं आज अभी से सेलिब्रेट। तो जल्दी लिख दो लाइव चैट के अंदर first flight day, footprints day and fire emoji, क्योंकि ऐसे आग लगा के आएंगे पेपर में कि एग्जामिनर जी फुल मार्क्स ही देंगे, ठीक है। बट वो सब करने के लिए, इतनी बड़ी बड़ी बातें करके उन्हें सच करने के लिए आपको बहुत ध्यान से पढ़ना पड़ेगा। तो अब जो है सारा ध्यान यहाँ आ जाए आपका, और ध्यान से जो है जो मैं पढ़ा रही हूँ पढ़ लो, क्योंकि ऐसे जो मैं पढ़ाऊंगी ना आपको, शायद ही आपको कहीं और से ऐसा समझ में आ सकता है। ईच एंड एवरी डिटेल मैं आपको यहाँ बताने वाली हूँ जो शायद कोई और आपको ना बता पाए, ठीक है जी। तो भाई अब इतने कॉन्फिडेंस से कह रही हूँ तो जब सम पढ़ लोगे तो समझ में आ भी जाएगा। जैसे आपके क्लास ट्वेल्थ वाले जिस जिस सेशन को अटेंड कर गए हैं उसके बाद इतना डिफिकल्ट पेपर आने के बाद भी वो उसे आसान कह रहे हैं, ठीक है। चलो पढ़ लेते हैं। फर्स्ट राइट बुक है हमारी लिटरेचर की क्लास टेंथ की। इसका पहला चैप्टर आता है हमारा लेटर टू गॉड। राइटर का नाम तो भाई मैं कोई भी नहीं बताऊंगी, आपकी जो है जिम्मेवारी है, आपको जो राइटर है उनके नाम कमेंट सेक्शन में, सिंपल वाला जो कमेंट सेक्शन होता है वहां जरूर से कमेंट कर देना, एंड वीडियो लाइक नहीं करिए तो वीडियो लाइक जरूर कर देना, ठीक है जी। तो सबसे पहले आते हैं लेटर टू गॉड में। लेटर टू गॉड में क्या होता है, लेटर टू गॉड में हम एक फार्मर की कहानी पढ़ रहे हैं जो है लेंचो। लेंचो का घर है, कहाँ है लेंचो का घर है, बिल्कुल एक अकेला सा, इससे कोई आस पड़ोसी नहीं है, एक हिल के ऊपर है, यानी कि एक छोटी सी पहाड़ी के टॉप पे है। इसके घर के सामने से इसका पूरा का पूरा खेत दिखता है, और इसके खेत पे किस चीज़ की फसल लगी है, भुट्टे की, कौन की फसल लगी है, और अब उस पर फूल आ चुके हैं, वो बहुत बढ़िया सी हो चुकी है, रेडी हो चुकी है, बस इसकी जो कौन की फसल है उसको अब बारिश की ज़रूरत है। तो ये भाई साहब अपने घर के बाहर खड़े होकर नॉर्थ ईस्ट डायरेक्शन में देख के प्रिडिक्शन लगाता है कि भाई शायद आज बारिश हो जाए। एंड ये जो है क्यों कर रहा है ऐसे, क्योंकि इसे वहाँ से मौसम ऐसा बनता हुआ दिख रहा है कि बारिश हो जाए, और अपनी वाइफ को कहता है, तो इसकी वाइफ कहती है गॉड विलिंग कि हाँ जी अगर भगवान जी की मर्जी होगी तो जो है बारिश ज़रूर होगी। तो इससे हमें पता चल रहा है दैट ये जितने भी लोग हैं इनके फैमिली के, they are spiritual people. And ये जो है ऐसे क्वेश्चन एग्जाम में आएंगे कि उसकी वाइफ ने जब गॉड विलिंग बोला तो ये क्या आपको प्रेजेंट करा है। तो लेंचो और लेंचो की फैमिली जो है दे आर वेरी स्पिरिचुअल, वो जो है भगवान पे बहुत भरोसा करते हैं, एंड उनके ही जैसे कुछ भी अगर उन्हें अपनी लाइफ में करना हो तो वो हमेशा भगवान को याद ज़रूर करते हैं।
ये चीज़ हमें इस चैप्टर से समझ में आ रही है। तो फिर ऐसा ही होता है, उनके घर में खाना बन जाता है, लेंचो की वाइफ बुलाती है लेंचो को कि चलो जी हाँ जी आइए खाना खाने आइए। तो लेंचो घर में खाना खाने चला जाता है। जो लेंचो के बड़े बच्चे हैं वो तो खेत पे मेहनत करते हैं और छोटे बच्चे जो है वो इधर उधर घूमते रहते हैं, मस्ती करते रहते हैं। अब भाई सब लोग पहुँच जाते हैं खाना खाने के लिए, खाना खाने की टेबल पे। अब जब वो लोग खाना खा रहे होते हैं तो जैसे कि हमारे लेंचो भैया ने प्रेडिक्ट करा था कि बारिश आएगी, उसी वाले डायरेक्शन से, कहाँ से इसने प्रेडिक्ट करा था लिख दो लाइव चैट के अंदर, वहीं से आ जाते हैं बड़े बड़े बादल तूफान वाले और बारिश होनी शुरू हो जाती है।
तो भाई जैसे जैसे
लेंचो प्रेडिक्ट करा था लेंचो ने, कहाँ से प्रेडिक्ट करा था लेंचो ने, जल्दी जल्दी लाइव चैट पे बता दो कौन से डायरेक्शन इसने कहा था कि भाई बारिश आएगी, तो भाई उसी वाले डायरेक्शन से जो है बारिश आनी शुरू हो जाती है। तो जल्दी से लाइव चैट में जो है फायर इमोजी लगा दो, क्योंकि जो है ये बहुत जल्दी जल्दी हम अपना पूरा सिलेबस कंप्लीट कर लेंगे, ठीक है। तो अब क्या होता है भाई साहब, बारिश आनी शुरू हो जाती है, लेंचो जी बड़े खुश हैं और घर के बाहर जाते हैं बारिश बारिश को देखने के लिए। तुम भी जाते हो बारिश जब आती है बड़े ऐसी बारिश को देखने के लिए, तो ऐसा ही होता है, लेंचो जो है घर के बाहर जाता है बारिश को देखने के लिए। But the rain turn into hailstone, but वो जो बारिश है थोड़ी देर तो होती है, बढ़िया से चल रही होती है, वो बढ़िया सी बारिश को देख के लेंचो कहता है भाई ये बारिश नहीं है, पैसे बरस रहे हैं। अब वो जो है ना बारिश की जो बूंदें होती है उन्हें कुछ कंपैरिजन करता है वो कि यार ये इतने सेंट्स है, यार ये इतने सेंट्स है, वो मैं नहीं बताऊंगी तुम्हारे को, वो भी तुम्हें लाइव चैट में बताना है, क्योंकि ये ना तुम पहली बार नहीं पढ़ो भाई सब लेटर टू गॉड, ठीक है। और पहली बार पढ़ भी रहे हो तो भाई जिन जिनको आता है तुम बताओ, तुम्हारे दोस्तों को पता चल जाएगा। बताओ लेंचो ने किससे कंपैरिजन करा था, पानी की बूंदों का कितने पैसों से, कितने सेंट से उसने कंपैरिजन करा था। तो वो ऐसा कंपैरिजन करता है, बड़ा खुश होता है, भाई पैसे बरस रहे हैं, क्योंकि ये पैसे क्यों है, क्योंकि बारिश होएगी, फसल कटेगी, पैसा कमाऊंगा। बट अनफॉर्चुनेटली क्या हो जाता है, the rain turn into hail storm which destroyed his crop field. धीरे धीरे क्या होता है, वो जो बारिश की बूंदें थी वो ओलों की बरसात में बदल जाती है और लेंचो की पूरी की पूरी फसल जो है वो ख़राब हो जाती है। अब वो बहुत परेशान हो जाता है, उसकी फैमिली बहुत परेशान हो जाती है। वो कहता है कि अगर लॉक्स का झुंड आया होता, यानी कि टिड्डियों का झुंड आया होता तो भी इतना नुकसान नहीं होता, अब तो हमारे लिए कुछ नहीं बचा है। पूरा फैमिली बहुत ज़्यादा निराश हो जाती है, परेशान हो जाती है। और फिर जो है वो सोचते हैं अरे नहीं नहीं, इतना परेशान होने की ज़रूरत नहीं है, दुनिया में कभी भी कोई भी भूखा तो नहीं मरता, तो हम मदद मांगेंगे। किससे लेंचो डिसाइड करता है, किससे मदद मांगने की डिसाइड करता है लेंचो? लेंचो कहता है भैया मैं तो भगवान जी से मदद मांगूंगा, ठीक है। समझ में आ रहा है अच्छे तरीके से, बढ़िया से। तो भाई अब लेंचो क्या करता है, लेंचो सुबह सुबह एक दिन बैठ जाता है और बैठ के जो है एक लेटर लिखता है, ठीक है। अब लेंचो बहुत हार्डवर्किंग फार्मर है, मेहनत बहुत करता है, बट इसे पढ़ना लिखना आता ज़रूर है। ये बात हाईलाइट करी गई है बुक में। तो क्यों करी गई है, बिकॉज ये आपको बताया जा रहा है दैट ही इज़ एजुकेटेड और उसे पढ़ना लिखना आता है। तो समझ गए, इस पर क्वेश्चन आ सकता है। तो अब लेंचो बैठ के लेटर लिखता है और उस लेटर में भगवान जी को अपनी पूरी प्रॉब्लम बताता है कि भगवान जी मेरी फील्ड खराब हो गई है, अब फील्ड को दोबारा जो है अपने बीज बोने के लिए और साथ ही के साथ में घर का खर्चा चलाने के लिए मुझे सौ पैसोस की ज़रूरत है। अब पैसोस का है, कौन सी कौन सी कंट्री की करेंसी है पैसोस, मुझे बताओ जल्दी से लाइव चार्ट के अंदर। ये लॉजिकल क्वेश्चंस आपको पता होने चाहिए। तो ये उनसे जो है भगवान जी से हमारे क्या मांगता है, ही आस्क फॉर हंड्रेड पैसोस और उस लेटर को अगले दिन जाके जो है सुबह सुबह लिखता है ये संडे को। तो संडे को ही जब सुबह हो जाती है प्रॉपर जाके ये पोस्ट ऑफिस में जाके जो है मेल कर देता है। तो he wrote a letter to God demanding hundred pesos ठीक है। अब वहाँ पे एक पोस्ट ऑफिस का जो एम्प्लॉय था वो जो है इस लेटर को देखता है और वो बड़ा हैरान हो जाता है कि भैया ये किस एड्रेस पे लिखा गया है, क्योंकि इसने जो है लेंचो ने एड्रेस क्या लिखा था उस लेटर के ऊपर, टू गॉड। सिर्फ और सिर्फ उसने क्या लिख दिया था, टू गॉड। लिख दो जल्दी से लाइव चार्ट के अंदर टू गॉड, क्योंकि बार बार आपको एग्जाम में ये पूछा जा सकता है उस लेटर पे क्या लिखा था, तो वो लिख देता है टू गॉड। बहुत सारे जो एम्प्लॉयज थे बड़े परेशान हैरान, भैया ये जो क्या लिखा है, आज तक हमने ऐसा एड्रेस नहीं देखा, भगवान जी के लिए लेटर जा रहा है। तो वो परेशान हो जाते हैं। बट वो क्या करते हैं, फिर वो अपने जो बॉस थे जिनका नाम है पोस्ट मास्टर, जो एक बहुत ही फनी से, एमिएबल से और क्यूट से इंसान थे, उनके पास लेके जाते हैं कि सर जी ये देखो, बड़े बॉस जी, बड़े बॉस जी ये देखो, ये हमारे पास कैसा लेटर आया है, भगवान जी के लिए लेटर आया है। तो पहले तो वो भी हंसते हैं कि अरे भैया वाह क्या इंसान है, इसने तो भगवान जी को लेटर लिख दिया। बट फिर डिसाइड करता है कि वाह कितना बढ़िया इस, इस इंसान का विश्वास है, मैं इसकी मदद करूँगा। तो वो लेटर को ओपन करते हैं और सोचते हैं कि इसका रिप्लाई करूँगा लेटर को। जब लेटर पढ़ते हैं तो पता चलता है कि भाई इस आदमी को तो पैसों की ज़रूरत है। फिर वो अपनी बात से हटते नहीं कि भाई अब पैसा चाहिए तो ये नहीं है कि रिप्लाई नहीं करेंगे। वो कहते हैं भैया मैं तो मदद करूँगा इस आदमी की। वो पैसे इकट्ठे करना शुरू करते हैं, सारे के सारे पोस्ट ऑफिस के एम्प्लॉयज़ हो गए, पोस्ट मास्टर जो थे, जो बॉस थे वहाँ के, उनके दोस्त वोस्त, वो सबसे चैरिटी करवाते हैं लेंचो के लिए। बट इतना पैसा भी जो है वो मुश्किल से इकट्ठा कर पाते हैं सेवेंटी पेसोस। तो बट लेंचो के लिए वो कितना पैसा इकट्ठा कर पाए, he collected seventy pesos from his own effort. अब उन्होंने कहा चल सत्तर पैसों हो गए तो कुछ तो मदद हो ही जाएगी फार्मर की, सत्तर पैसों दे देते हैं। अब वो क्या करते हैं, वो एक लेटर में एनवलप में सत्तर पैसों रख देते हैं और लेंचो भाई साहब जो है अगले ही दिन, अगले संडे जब होता है ना, एक हफ्ता बीत गया, अगले संडे को अपना लेटर लेने आ जाता है। उसको लग रहा है भगवान जी रिप्लाई भी पक्का करेंगे, ऐसा विश्वास था लेंचो का। अब उसको लेटर जब दिया जाता है तो वो उसमें से पैसे निकालते हैं और पैसे गिनता है। जैसे ही लेंचो पैसे गिनता है तो इसे गुस्सा आ जाता है, बहुत गुस्से वाले एक्सप्रेशन के साथ ये पैसों को गिनता है और फिर जाता है पब्लिक राइटिंग डेस्क पे। पब्लिक राइटिंग डेस्क क्या हो गया ये समझ लो, पोस्ट ऑफिस के अंदर पब्लिक राइटिंग डेस्क है जहाँ पे लोग जाके और लेटर्स लिख सकते हैं। तो यहाँ पब्लिक राइटिंग डेस्क पे जाके ये एक है, जो है पेपर लेता है, पेन लेता है और एक और लेटर लिखता है और उसको मेल कर देता है उस लेटर को पोस्ट बॉक्स के अंदर। फिर जो है लेंचो वहाँ से चला जाता है गुस्से में। तो फिर हमारे जो पोस्ट मास्टर जो हैं, जो बॉस हो गए और बाकी वो लोग, वो निकालते हैं उस लेटर को और फिर उसको वो रीड करते हैं कि भाई ये क्या रिप्लाई में क्या लिख के गया है, थैंक यू करके गया है, क्या करके गया है, क्योंकि ना ही आदमी एक्साइटेड हुआ सत्तर पैसों देख के, इनफैक्ट गुस्से वाली शक्ल बना रहा था। तो वो रीड करते हैं उस लेटर को और भाई साहब उस लेटर पे ये लिखा था लेंचो ने कि भगवान जी मेरे को आपने सत्तर पैसों ही दिए हैं, मैंने आपसे सौ की डिमांड करी थी, तो प्लीज़ मेरे बचे हुए तीस पैसों मुझे जल्द से जल्द भिजवा दो और अब की बार जब पैसे भिजवाओगे तो पोस्ट ऑफिस से मत भिजवाना, क्योंकि ये पोस्ट ऑफिस के employees they are a bunch of crooks. Bunch of crooks मतलब क्या हुआ, ये तो चोर उचक्के हैं, ये तो झूठे लोग हैं, इन्होंने मेरे पैसे चुरा लिए होंगे। तो लेंचो भाई साहब वो जिन्होंने इनकी मदद करी थी, वो पोस्ट ऑफिस के एम्प्लॉयज़ जिन्होंने अपनी इनकम में से कुछ कुछ जोड़ के इसको जो है डोनेट करा था, ये उन्हीं को जो है इल्ज़ाम क्या लगाता है कि ये लोग चोर है, ठीक है। तो विद दिस आपका ये चैप्टर कंप्लीट हो जाता है, बाकी और कुछ है नहीं इस चैप्टर में, ठीक है जी। अगला चैप्टर कंटिन्यू करते हैं। अब ये जो स्लाइड्स हैं आपको ये मिल जाएंगे आपको गूगल ड्राइव में, I have provided you the complete PDF, ठीक है। चलो अगले पे चलते हैं और यहाँ पे क्वेश्चन आंसर्स भी है जो आपको नेक्स्ट वीडियो में हम क्वेश्चन आंसर सोल कवर करेंगे, ठीक है।
नेल्सन अपने अगले चैप्टर पे जिसका नाम है Nelson Mandela long walk to freedom. ये क्या है? ये ऑटोबायोग्राफिकल अकाउंट है नेल्सन मंडेला जी का, जब वो साउथ अफ्रीका के प्रेसिडेंट बने थे। जिस दिन वो साउथ अफ्रीका के प्रेसिडेंट बने और वो जो है अपनी ओथ टेकिंग सेरेमनी में गए थे, यानी कि शपथ ग्रहण करने गए थे, तो उस दिन जो पूरा फंक्शन हुआ था उसके बारे में उन्होंने इस अपनी ऑटोबायोग्राफिकल अकाउंट में हमें बता रखा है और हम पढ़ रहे हैं, ठीक है। तो कौन सी डेट थी वो जिस दिन पे उनका जो है शपथ ग्रहण समारोह हुआ था? अगर इसे इंग्लिश में कहोगे तो ओथ टेकिंग सेरेमनी हुई थी, तो वो था भैया दिन 10 मई 1994 का। तो इस बात को जल्दी से कमेंट सेक्शन में लिख दो जिससे ये डेट तुम्हें तुम्हारे दिमाग में लर्न हो जाए। तो Nelson Mandela ji first black president बनते हैं साउथ अफ्रीका के 10 मई 1994 को। अब जो वो जो उनका जो है ओथ टेकिंग सेरेमनी हुई थी वो कौन सी जगह पे हुई थी, तो उसका वेन्यू ज़रूर याद रख लो। वो हुई थी सैंडस्टोन एम्फी थिएटर बिल्डिंग के अंदर इन प्रिटोरिया, ठीक है। तो ये आपको याद रखना है, ये जो वेन्यू है इसको भी मुझे जल्दी से लाइव चैट में बता दो। सैंडस्टोन एम्फी थिएटर जो बिल्डिंग थी वहाँ पे हुई थी, ठीक है। अब वो जो दिन था वहाँ पे, वो दिन उनके लिए बहुत ज़्यादा स्पेशल था क्योंकि गाइज अब फाइनली जो है साउथ अफ्रीका में से अपार्थाइड सिस्टम एंड हो चुका था और वहाँ पे जो है एक ऐसी रिजाइम इस्टेब्लिश हो रही थी जो लोगों के ऊपर उनके कलर के बेसिस पे भेदभाव नहीं करने वाली थी। और जो है नेल्सन मंडेला जी क्या बन गए थे, प्रेसिडेंट बन गए थे अपनी कंट्री के। तो वो अलग-अलग चीज़ों को याद करेंगे और आपको बताएंगे कि कैसा उनको फील हुआ उस दिन पे जिस दिन उन्होंने जो है वो असेंबली उनकी चली थी, ठीक है। तो first of all he address the rainbow gathering with a zest, telling that never, never ever again should it be that beautiful land would experience the oppression of one by another, ठीक है। तो जैसे ही वो कहते हैं कि हमारी असेंबली शुरू होती है तो सबसे पहले तो जो उनकी बेटी थी जिसके जिनका नाम था, नाम क्या था उनकी बेटी का वो मैं नहीं बताऊंगी, आप बताओगे लाइव चैट के अंदर। तो उनकी बेटी उनके साथ अकम्पनी करती है उनको, ठीक है। वो वहाँ पहुँचते हैं और फिर जो है ओथ टेकिंग सेरेमनी शुरू होती है। पहले जो फर्स्ट डिप्यूटी प्रेसिडेंट है वो ओथ करते हैं, फिर उसके बाद सेकंड वाले, और फिर फाइनली चांस आती है नेल्सन मंडेला जी की। अब नेल्सन मंडेला जी अपनी कंट्री के लोगों को प्रॉमिस करते हैं कि अब मैं प्रेसिडेंट बन चुका हूँ और मैं आपको प्रॉमिस करता हूँ आज के बाद हमारी कंट्री के अंदर कभी भी किसी के ऊपर अत्याचार नहीं करा जाएगा और वो पूरी कोशिश करेंगे कंट्री में डेवलपमेंट लाने की, इकोनॉमिक एंड सोशल कल्चर दोनों टाइप के, ठीक है। ही विश that freedom in जो है अफ्रीका शुड रेन, कि भाई आज से मेरी कंट्री के अंदर फ्रीडम ही फ्रीडम होगा, लोगों को फ्रीडम मिलेगी। जैसे ही वो अपनी ये स्पीच कंप्लीट करते हैं तो तभी क्या होता है, कुछ आर्मी ऑफिसर्स को वो देखते हैं, उन्होंने जो है उनको सैल्यूट करा होता है। तो वो देख के उनको याद आता है आर्मी ऑफिसर्स को कि भाई ये ही वो आर्मी ऑफिसर्स है जो आज से कुछ समय पहले जब हम प्रोटेस्ट किया करते थे तो ये जो है हमारे को जेल में डाल दिया करते थे, और आज ये वो आर्मी ऑफिसर्स हैं जो मेरे को रिस्पेक्ट पे कर रहे हैं। क्यों? क्योंकि अब समय बदल चुका था। तब जो है वहाँ पे जो ब्लैक पीपल थे उनके ऊपर बहुत अत्याचार होते थे, तो उन लोगों को करना पड़ता था उनके ऊपर अत्याचार। बट आज जो है उनकी सोसाइटी के अंदर से सारा डिस्क्रिमिनेशन एंड हो रखा था। बच्चों को ये चैप्टर इतना मुश्किल लगता है, कुछ मुश्किल नहीं है। सीरीज़ याद कर लो, पहले वो टेकिंग सेरेमनी हुई, फिर वो आर्मी के कमांडर्स को और ऑफिसर्स को अपने आप को सैल्यूट करता हुआ देख के कुछ अपना पहले ज़माने की बात याद करते हैं कि पहले क्या होता था और अब क्या होता है, फिर क्या होता है, फिर वहाँ पे जो है टू नेशनल एंथम्स गाए जाते हैं। टू नेशनल एंथम क्यों? एक ब्लैक्स का नेशनल एंथम और एक वाइट्स का नेशनल एंथम जो है वो गाया जाता है, ठीक है। तो ये जो नोट्स है वो डायरेक्ट आपको मैं गूगल ड्राइव पे प्रोवाइड कर दूँगी, वहाँ पे जो है आपको मिल जाएँगे, ठीक है। उसके बाद जो है उनके सर के ऊपर से क्या निकल के जाते हैं, जैसे हमारे रिपब्लिक डे की परेड में हम देखते हैं कि जो हमारे जेट्स होते हैं, जेट्स में से वो पूरा कलर निकल कलर की ट्रेल निकल के जाती है हमारे जो है अलग अलग हमारे फ्लैग की। तो वैसे ही इनका जो फ्लैग था साउथ अफ्रीका का, उसके जो है ऐसे जेट्स निकल के जाते हैं ऊपर से और वो शेवरॉन पैटर्न बना रहे होते हैं, यानी कि वी पैटर्न बना रहे होते हैं इनके साउथ अफ्रीका के फ्लैग के सभी के सभी रंगों के, ठीक है। देन जो है नेल्सन मंडेला जी थोड़ा सा हिस्ट्री को याद करते हैं। हिस्ट्री को याद करने का मतलब क्या हुआ, वो याद करते हैं उन लोगों के सैक्रिफाइसेस को गाइस, जिन्होंने अपनी जो है जान को दाव पे लगाया अपनी कंट्री में फ्रीडम दिलाने के लिए, ब्लैक्स पीपल को उनके राइट दिलाने के लिए। तो वो उन सबको याद करते हैं। वो कहते हैं मैं प्रेसिडेंट बन गया, ऐसा मतलब ये नहीं कि बस मेरी ही, मैंने ही इनिशिएटिव लिया है, बस मैंने ही सब कुछ करा। कह रहे नहीं, बहुत बड़े बड़े जो फ्रीडम फाइटर्स हैं उनका नाम लेते हैं और उनको थैंक यू करते हैं अपने मन के अंदर और हमें बताते हैं कि वो है जिनकी वजह से आज हमें रियल फ्रीडम मिला है। He tells that the martyrs were the men of extraordinary courage, wisdom and generosity. जैसे हमारे फ्रीडम फाइटर है, we have so many freedom fighters, हम उन्हें थैंक करते हैं ना, तो नेल्सन मंडेला जी उन्हें थैंक करते हैं कि खाली मैं नहीं हूँ, उन सबके सैक्रिफाइसेस से, उन सबकी समझदारी से और उन सबकी जेनरोसिटी से, ये वर्ड्स कवर कर लो, करेज, विजडम, जेनरोसिटी से आज जो उनकी कंट्री साउथ अफ्रीका थी वो बढ़िया बन चुकी थी, वो अब फ्रीडम में आ चुकी थी, वहाँ पे अब कोई डिस्क्रिमिनेशन नहीं था। नेक्स्ट वो थैंक करते हैं और कहते हैं कि जो मेरी कंट्री साउथ अफ्रीका है वो मिनरल्स और जेम्स में रिच नहीं है। मिनरल्स क्या होते हैं, वैसे साउथ अफ्रीका में अगर खुदाई करो तो बहुत मिनरल बहुत जेम्स है, बट वो कहते हैं मेरे साउथ अफ्रीका के रियल जेम कौन है, रियल वेल्थ क्या है, हमारी कंट्री के पीपल जो, जो है जिन्होंने इतने अच्छे तरीके से जो है अत्याचार के खिलाफ फाइट करी। तो वो सबको थैंक यू कर रहे हैं जिस दिन पे वो प्रेसिडेंट बने हैं, ठीक है जी। अब वो एक बात नफ़रत से रिलेटेड जो है कहते हैं अपने चैप्टर के अंदर, वो कहते हैं देखो नफ़रत जो है इंसान को सिखाई जाती है। अब उनके यहाँ क्या हो रहा था साउथ अफ्रीका के अंदर, भाई जो वाइट स्किन पीपल थे वो डार्क स्किन पीपल के ऊपर अत्याचार करते थे, उनसे नफरत करते थे और उनके साथ गलत व्यवहार करते थे। तो वो यहाँ पे ये कहते हैं कि ये जो नफ़रत भरी जाती है इंसान के अंदर, ये, ये आर्टिफिशियल है, मतलब समझ लो ये ये ज़बरदस्ती किसी के इंसान के अंदर किसी को नफ़रत करना सिखाया जाता है। तो इसलिए हमारे को लोगों को प्यार करना सिखाना चाहिए, क्योंकि प्यार करना तो हमारे मन के अंदर जब से हम पैदा होते हैं तब से होता है। दैट मीन्स आपने कभी, अगर मैं आपको तो हमेशा ये एग्जाम्पल देती हूँ, अगर आप कभी किसी छोटे बच्चे को देखोगे ना तो छोटे बच्चों के मन में नफरत नहीं होती है किसी के लिए भी, वो सबके साथ इक्वली बिहेव करते हैं। तो जब हम पैदा होते हैं तो जो गॉड होते हैं वो हमारे मन को बहुत साफ बनाते हैं, बहुत ब्यूटीफुल बनाते हैं। इस पर ऐसा क्वेश्चन आ सकता है आपके पेपर में, इसलिए बता रही हूँ।
बट धीरे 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 सोसाइटी हमें जैसा जैसा सिखाती रहती है, हमारे मन में कई बार हेट्रेट आ जाती है। तो यही बात नेल्सन मंडेला जी कह रहे हैं कि नफ़रत जो है इंसान को सिखाई सिखाई जाती है, अंदर हमारे प्यार ही होता है। तो इसलिए वो सोचते हैं और कहते हैं कि भाई इससे अच्छा लोगों को प्यार करना सिखाना चाहिए, और अगर प्यार करना सिखाएंगे तो दुनिया बहुत ही ब्यूटीफुल हो जाएगी। If people learn to hate they can be taught to love too. अगर नफरत सिखाई जा सकती है तो प्यार भी दिखाया जा सकता है, ठीक है। He talks that man's goodness is a flame that can be hidden but never exhausted. वो एक एग्जाम्पल भी देते, कहते जब मैं वहाँ था ना, जेल में हुआ करता था और हमारे पे अत्याचार होते थे, यानी कि वो लोग जो जेल के गार्ड्स होते थे हमारे को पीट रहे होते थे, मार रहे होते थे, तो तब भी मैं देखता था कि कोई एक गार्ड होता था उसको थोड़ा सा मैं उसे उसके आंखों में इंसानियत दिखती थी, उसे बुरा लग रहा होता था। और कहते तभी मेरे को भरोसा हो गया था कि हाँ अब भी हम बहुत कुछ कर सकते हैं, लोगों के मन में इंसानियत बची है। जो इंसानियत की फ्लेम होती है ना, वो जो लॉ होती है इंसानियत की, वो बुझ नहीं सकती, चाहे थोड़ी रुक जाएगी बट कभी बुझ नहीं सकती है। ये बात उन्हें समझ में आ जाती है। नेक्स्ट बात उन्होंने ये बताई, इस वाले नोट से आप पढ़ोगे आपको सब रिवाइज हो जाएगा। अब ये बहुत ज़रूरी है। Then he talks about the twin obligations. क्या ट्विन ऑब्लिगेशंस उन्होंने बताई थी, ये मुझे कमेंट सेक्शन में कर देना कमेंट जल्दी से। तो पहली उन्होंने ऑब्लिगेशन बताई थी अपने नेचर के लिए। वो कहते हैं सबसे बड़ी ऑब्लिगेशन मतलब क्या होता है गाइस, ड्यूटी। वो कहते हैं एक इंसान की सबसे बड़ी ड्यूटी थी होती है उसके नेशन की तरफ, और दूसरी ड्यूटी होती है उसकी उसके फैमिली की तरफ। बट क्योंकि वो साउथ अफ्रीका में उस समय रह रहे थे एंड ही वॉज ब्लैक, तो वो अपनी दोनों ही ड्यूटी जो है सर्व नहीं कर पा रहे थे। ना ही वो अपनी फैमिली को प्रोटेक्ट कर पा रहे थे जो उनके साथ डिस्क्रिमिनेशन होता था उससे, ना ही वो अपने कंट्री के बाकी लोगों को प्रोटेक्ट कर पा रहे थे। तो फिर वो जो है समझते हैं कि अभी वो फ्री नहीं है, उनके पास फ्रीडम नहीं है, बिकॉज ही इज़ ब्लैक, तो उनके ऊपर अत्याचार हो रहे हैं। तो फाइनली वो डिसाइड करते हैं अफ्रीकन नेशनल कांग्रेस ज्वाइन करने की, यानी कि पॉलिटिकल पार्टी को वो ज्वाइन करते हैं एंड वो एक फ्रीडम फाइटर बन जाते हैं, ठीक है। तो ऐसा नहीं है कि नेल्सन मंडेला जी ने बचपन से ही अपने लाइफ में सोच रखा था, एम बना रखा था कि वो अंग्रेज़ों के खिलाफ, ये गोरे लोगों के खिलाफ जो है लड़ाई लड़ेंगे। नहीं, जब वो कह रहे मैं बड़ा हुआ, बचपन में मुझे फ्रीडम का मतलब लगता था कि भाई अपने ट्राइब के रूल्स मानो, पापा की बातें मानो, बाकी जो मर्जी करो वो मेरा फ्रीडम है। कॉलेज जाते थे तो इन्हें घूमना फिरना ये फ्रीडम लगता था। बट जब इनकी शादी हो गई, इनके बच्चे भी हो गए, तब जाके कहते हैं ये कि मुझे समझ में आया कि इस कंट्री में रहते हुए मैं अफ्रीका में जिस समय पर जो है, साउथ अफ्रीका में जिस समय पर अपार्थाइड है, मैं फ्री नहीं हूँ। फ्री मैं तब होऊंगा जब ब्लैक्स और वाइट्स के बीच का भेदभाव खत्म हो जाएगा। And when he understood that, तो तब वो क्या ज्वाइन कर लेते हैं, अफ्रीकन नेशनल कांग्रेस वो ज्वाइन करते हैं। पता है आपको तीस तीस सालों तक ये जेल में रहे and he fought for the to end discrimination in his country and finally उनकी जीत हो जाती है। तो विद दिस ये चैप्टर आपका एंड होता है। फाइनली वो ऑपरेसर के बारे में भी कुछ स्टेटमेंट देते हैं। यहाँ से आपका क्वेश्चन आएगा, ऑपरेसर मतलब कौन हुआ, जो अत्याचार करता है। तो वो कहते हैं, अब इनके ऊपर अत्याचार कौन कर रहे थे, वाइट स्किन पीपल। तो वो कहते हैं कि जो अत्याचार कर रहा होता है वो भी जो है ना जेल में बंद होता है। अब तुम कहोगे किसकी जेल में बंद है, वो तो अत्याचार कर रहा है। तो नेल्सन मंडेला जी का मानना है कि जो अत्याचार कर रहा होता है वो जेल में बंद होता है नफरत की, कि वो इंसान में इतनी नफरत भरी है तो वो खुश नहीं रह सकता है। तो इसलिए वो कहते हैं कि अत्याचारी जो है और जिस पे अत्याचार हो रहा है, दोनों ही एक ना एक तरीके से परेशान होते हैं। So let's make a world जहाँ पे कोई ऑपरेसर नहीं होगा और कोई ऑप्रेस नहीं होगा। दैट्स इट. वो यही कहते हैं the oppressor and oppressed are alike, they are robbed of their humanity. Humanity मतलब क्या होती है? इंसानियत। ऑपरेसर कौन हो गया? जो अत्याचार कर रहा है। तुम किसी पे अत्याचार कर रही हो तो तुम्हारे अंदर इंसानियत नहीं है, तुमसे इंसान, तुम इंसानियत तुम्हारी तुमने गवा दी है, और जिस पे अत्याचार हो रहा है वो भी बेचारे के साथ बहुत गलत हो रहा है। सो वो पूरे वर्ल्ड को अपनी ये जो है अपनी ये ऑटोबायोग्राफी से फ्रीडम दे रहे हैं that we should not discriminate people, we should not oppress people. ये चीज़ आपको अब की बार हमारे क्वेश्चन डायरेक्ट नहीं आएंगे नेल्सन मंडेला ने क्या क्या कैसे कहा, आपको इन्फ्रेंस बेस्ड क्वेश्चन आ रहे हैं, कॉम्पिटेंसी बेस्ड क्वेश्चन आ रहे हैं, इसलिए मैं आपको बता रही हूँ he is giving us a message to make a world जहाँ पे कोई ऑपरेसर कोई ऑप्रेस ना हो, to make a world where we love each other, where we respect each other, to make a world जहाँ पे जो है किसी के बेसिस पे डिस्क्रिमिनेशन ना होता हो। ये तीन लाइनें भी अगर तुमने समझ ली तो तुम नेल्सन मंडेला जी वाले चैप्टर में से कोई भी क्वेश्चन को आंसर कर सकते हो। ठीक है, अगला चैप्टर पढ़ते हैं अब हम। अगला चैप्टर गाइस हमारा आ जाता है टू स्टोरीज अबाउट फ्लाइंग। बहुत ही आसान सा प्यारा सा चैप्टर सीगलू वाला। ठीक है, तो ये सीगल है, मैं इसे सीगलू कहती हूँ, बड़ा प्यार सा है ये, क्यूटू सा है हमारा सीगल। ठीक है जी, तो पता है ना सीगल कौन होते हैं? सीगल एक बर्ड होती है, कहाँ रहती है? सीगल सी के पास में रहती है, मछली को जो है डाइव मार के जो है खा लेती है सी में से। बट ये जो हमारा छोटू सीगल है इसको उड़ने से डर लगता है, he is scared of flying. ठीक है, इतना डर लगता है कि ये जो है ना एक चट्टान के पास में से रहता है, नीचे यहाँ पे समुद्र होता है, तो कभी भी अगर ये उड़ने की कोशिश करने का ट्राई भी करता है तो यहाँ चट्टान के किनारे पे आके डर जाता है नीचे सी को देख के कि भाई मैं तो डूब के मर सकता हूँ। इसके जो पापा हैं, जो इसके भाई बहन हैं, इसकी जो मम्मी है, ये इसे कजोल, कजोल मतलब क्या हुआ, डांटते हैं, टोंटे मारते हैं, बेटा उड़ ले उड़ ले बेटा, खाना कैसे खाएगा, क्या करेगा, उड़ना नहीं सीखेगा तो। बट ये बहुत ज़्यादा भयभीत है, ये बहुत ज़्यादा डरा हुआ है। At the same time he is desperate with hunger. अब एक दिन इसके मम्मी पापा और भाई बहन लोग क्या करते हैं, जब सब उड़ गए तो इस पर ध्यान देना छोड़ देते हैं, कहते उड़ेगा तो खाना मिलेगा, नहीं उड़ेगा तो भैया ऐसे ही बैठा रहे, हम तुझे खाना नहीं देंगे। पूरा एक दिन निकल जाता है, वो इसको खाना खाने को नहीं देते, और ये डेस्परेट होता है हंगर से कि भाई मैं क्या करूँ क्या ना करूँ। तो ये सोचता है कुछ ना इमोशनल ओवर एक्टिंग करके, मेलो ड्रामा करके अपना काम चलाता हूँ। तुमने कभी करा है मेलो ड्रामा अपनी बातें मनवाने के लिए? करा है तो बता दो लाइव चैट में, नहीं करा है तो भी बता दो। तो मेलो ड्रामा जैसे ना छोटे बच्चे करते हैं, एक्टिंग करते हैं मम्मी पापा के सामने, तो ये भी ऐसी सोचता है कि भाई अब मेरे को खाना तो ये खिला नहीं रहे हैं, ये मुझे फोर्स करे, मैं उड़-, उड़ने में मुझे डर लग रहा है, तो इन पे थोड़ा इमोशनल अत्याचार करता हूँ। तो ये क्या करता है, ये चट्टान पे होता है अपनी, और सामने वाले प्लेट्यू पे इसकी पूरी फैमिली होती है। इसके पापा अपने जो है ऐसे अपने पर सही कर रहे होते हैं, पापा आराम से बैठे होते हैं, भाई बहन भी इधर उधर बैठे होते हैं। तो ये अपनी मम्मी को देखता है। इसकी मम्मी उस समय पे क्या कर रही थी, इसकी मम्मी जो एक फ़िश खा रही थी वहाँ पे सामने वाले प्लेट्यू पे बैठ के, और ये भाई साहब सामने वाली चट्टान पे थे। तो ये अपनी जो है क्या सोचता है कि भाई मैं क्या करता हूँ, एक्टिंग करता हूँ। तो ये उस चट्टान पे जाता है, बाहर निकलता है और अपना एक पैर अंदर करके सोना शुरू कर देता है। तुमने देखा है बर्ड्स को सोते हुए? देखा है तो मुझे येस में बताओ लाइव चैट में।
बर्ड्स जब भी सोती हैं तो वो अपना एक पैर जो है उठा लेती है और आंखें बंद करके तब सोती है। तो ये वैसे ही सोने की एक्टिंग करता है कि तरस खा के कोई इसे खाना खाने को दे देगा, बट कोई इस पर ध्यान नहीं देता है। एंड then ये दोबारा देखता है अपनी मदर को कि मदर क्या करिए, मदर मछली खा रही है और ये बहुत ज़ोर की भूखा था, तो ये अपनी माँ को आवाज़ लगाता है, बहुत ज़ोर की आवाज़ लगाता है कि मुझे खाना दे दो, खाना दे दो, बट उधर से उसकी मम्मी इसे डांट देती हैं। फिर ये एक और आवाज़ लगाते हैं अपनी मदर को, तो इसकी मदर क्या करती है, अपनी बीक के अंदर फ़िश रख के इसकी तरफ उड़ती हुई आती हैं। तो ये भाई साहब बहुत खुश कि अरे वाह मेरी मम्मी तो मान गई, मेरे को खाना खिलाने आ रही है, मेरे को माना खाना खिलाने आ रही है। बट उस जो उसकी मदर जो उसके लिए खाना लेकर आई थी उसमें एक ट्रिक छुपी हुई थी। वो क्या करती है, अब तुम्हें ये सिनेरियो पे कोई फ़ोटो होती तो तुम और अच्छे से समझ सकते थे। जैसे तुम ये समझ लो ये इसकी चट्टान है, ये प्लेट्यू है, ये समुद्र है, ठीक है। तो मैं ब्लू से करती हूँ जैसे तुम्हें समझ आया, इसे तो तुम्हें पता ही होगा। ये सी है, ये हमारा सीगल है, ये इसकी मम्मी है उड़ती हुई आ रही है, इनके पास एक फ़िश है, ठीक है। तो ये क्या करती है, इसकी मदद क्या करती है, ये यहाँ से वाल लगाते हैं, मम्मी खाना दे दो, मम्मी खाना दे दो, तो इसकी मम्मी उड़ते हुए आती है खाना लेके। अब इसे लगता है कि यहाँ चट्टान पे आके फ़िश रख देंगे और मुझे खिला देंगे, बट इसकी मदर ऐसी नहीं करती हैं, ये यहीं बीच रास्ते में रुक जाती हैं फ़िश को अपनी बीक में लेकर। तो ये कहता है अरे क्या हो गया भाई, मम्मी तो खाना खिलाने आ रही थी, चट्टान पर क्यों नहीं आ रही, हवा में रास्ते में क्यों रुक गई हैं। तो ये एक्साइटेड होकर इससे रुका नहीं किया, ये जंप करके अपनी माँ की तरफ कूद पड़ता है खाने के लिए। अब क्यों कूदता है ये इसको, क्योंकि भूख लग रही थी, पहले ये कभी भी नहीं कूदता था उस चट्टान से क्योंकि इसे डर लगता था। अब ये खाने के लिए इतना ज़्यादा डेस्परेट था, इसे इतनी भूख लग रही थी दैट ही जम्प्ड. जो जंप लगाने से ये डर रहा था उस चट्टान से, ये जंप लगाता है उस चट्टान से, जैसे ही जंप लगाता है दोबारा डरता है क्योंकि नीचे को गिर रहा होता है। बट ये क्या है, ये एक सीगल है, इसे बर्ड है, इसे उड़ना आता है, इसे भगवान जी ने उड़ना के सारे वो, वो चीज़ें दी हैं जिससे ये उड़ सकता है। तो ये अपने परों को जो है इसे खोलता है एंड ही स्टार्टेड फ्लाइंग। अब जब ये फ्लाई करता है और इसके परों के नीचे से हवा निकल के जाती है, कट होती है हवा इसके परों में से, तो ये बहुत खुश होता है। और इसकी माँ की ट्रिक जो है वो काम कर गई। उन्होंने क्या करा, इसे लालच दिया, किसका, फ़िश का, कि उस फ़िश के लालच में, और ये बहुत भूखा था तो इसने वो छलांग लगा दी एंड ये बड़े मज़े से उड़ता है। फिर इसके भाई बहन वगैरह सब इसको पैम्पर करने आ जाते हैं, सब हुर्रे हुर्रे करते हैं कि अरे वाह हमारा बच्चा उड़ गया, हमारा बच्चा जो है उसने उड़ना सीख लिया है। फिर वो जाके समुद्र के ऊपर नीचे बैठ जाते हैं, सी पे बैठ जाते हैं और इसको बुलाते हैं, आजा आजा खा ले, अब कुछ खा ले बेटा खा ले। अब जब ये नीचे आ रहा होता है तब भी इसे डर लगता है कि ये जो सी का बेड है उस पर अगर बैठेगा तो नीचे डूब जाएगा, बट नहीं, ये बर्ड की बॉडी ऐसी बनी हुई है कि ये फ्लोट करते हैं तो ये फ्लोट करता है। फिर छोटी छोटी डॉग फिश के टुकड़े इसके इसके परिवार वाले खिला देते हैं। तो बड़ा ही प्यारा सा चैप्टर है ये, ये भी कंप्लीट होता है, नोट्स आपको मिल जाएंगे आपकी जो है गूगल ड्राइव पे, ठीक है। चलो जी अगला पढ़ते हैं। ये है बहुत ही मज़ेदार सा चैप्टर जो है आपका ब्लैक एरोप्लेन। ब्लैक एरोप्लेन में क्या होता है, जो ब्लैक एरोप्लेन के राइटर है वो जो है एक प्लेन लेके जा रहे हैं, उनका प्लेन का नाम क्या है, Dakota. Dakota D S zero eight eight, ये उनके प्लेन का नाम है। ये प्लेन का नाम जल्दी से लाइव चैट में कमेंट कर दो कि भाई जो है डेकोटा डी एस का मतलब पूरा नाम कमेंट कर दो, कई बार एग्जाम में हम कंफ्यूज हो जाते हैं। तो इस चैप्टर में क्या होता है, हमारे राइटर जो है वो पायलट है, ठीक है। अब वो बता रहे हैं उस दिन को जिस दिन वो पेरिस से कहाँ जा रहे थे, इंग्लैंड जा रहे थे।
अपने घर, ठीक है। तो वो बड़े एक्साइटेड थे अपने घर जाने के लिए। अब रात को कम लगभग मान लो एक बजे के करीब वो पेरिस से निकलते हैं अपना प्लेन लेके और कहाँ जाएँगे सुबह तक वो उन्हें पता है कि मैं इंग्लैंड पहुँच जाऊँगा और जाके अपने घर पे बढ़िया से ब्रेकफास्ट करूँगा, ठीक है। अब वो जो है पूरा अपना कंपास वगैरह चेक कर लेते हैं, अपना फ्यूल टैंक इनके पास दो ही होते हैं, पूरा चेक करके नीचे जो है हेडक्वार्टर्स जो होते हैं जहाँ से पूरा डायरेक्शन लेना होता है प्लेन को, वहाँ नीचे डायरेक्शंस कंट्रोल रूम में पूछ लेते हैं और वो उनको बताता है, कंट्रोल रूम से उनको आवाज़ आती है कि आप जो है ट्वेल्व डिग्री वेस्ट की तरफ मुड़ जाओ। तो twelve degree west, twelve degree west, ये जो है लाइव चैट में ज़रूर लिख दो, ये इंस्ट्रक्टर उनको मिले थे जो है कहाँ, इंग्लैंड की तरफ जाने के लिए, ठीक है। अब वो ट्वेल्व डिग्री वेस्ट की तरफ मुड़ के काफ़ी आगे तक जब चले जाते हैं और पेरिस इनके काफ़ी पीछे छूट जाता है। अब भैया पेरिस से इंग्लैंड जाना है तो बीच में और देश भी तो आएंगे और जगहें भी तो आएंगी, तो ये ट्वेल्व डिग्री वेस्ट में मुड़ के जब ये बीच रास्ते में थे, इंग्लैंड पहुंचने में कुछ समय था, तो रास्ते में बहुत घने घने बादल बन जाते हैं, बिल्कुल ऐसा तूफान सा बन जाता है। अब इनके पास इतना फ्यूल नहीं था कि ये जो है उसके लेफ्ट राइट नॉर्थ साउथ जा सके, बस इनके पास एक ही चांस था कि ये वापस पेरिस मुड़ के चले जाए और फिर कभी वापस इंग्लैंड आए, या फिर इनके पास ये चांस था कि ये उस घने बादल के तूफान के अंदर एंटर करे। तो दो चॉइसेस थी इनके पास, या तो वापस चले जाएं उस तूफान के नॉर्थ से, साउथ से, ईस्ट से, वेस्ट से निकल कर ये नहीं जा सकते थे, इतना फ्यूल इन पे नहीं था इनके पास। एक ही तरीका था, या तो तूफान के अंदर चले जाए या अपने घर वापस चले जाए, पेरिस वापस चले जाए, इंग्लैंड अपने घर ना जाए। तो ये सोचते हैं अरे नहीं यार मेरे को तो घर जाना है, मेरे को तो बहुत मन है, मुझे अपने घर वालों से मिलना है, मुझे ब्रेकफास्ट खाना है, तो लेट्स टेक द रिस्क. तो ये रिस्क ले लेते हैं भाई साहब और ये उस तूफान के अंदर एंटर कर जाते हैं। तो वे उस घने तूफान के अंदर, वहाँ हवा में रात के एक डेढ़ बज रहे होंगे भाई साहब, तो ये उस तूफान वाले एंटर कर जाते हैं। अब जैसे ही उस तूफान में एंटर करते हैं, बिल्कुल सन्नाटा होता है, काला अंधेरा होता है और सडनली जैसे हम मूवीज़ में देखते हैं वैसी हरकतें होनी शुरू हो जाती है। Beep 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 beep, उनके सारे इंस्ट्रूमेंट डेंट हो जाते हैं, रेडियो डेड, फ्यूल टैंक भी बिल्कुल उनको दिख रहा होता है कि अरे मेरा बिल्कुल फ्यूल टैंक भी खत्म होने वाला है, रेडियो डेड, कंपास डेड, ये बहुत डर जाते हैं। ये वो जो माइक उठा के जो है कंट्रोल रूम में कॉन्टैक्ट करने की कोशिश करते हैं, अब वहाँ से कोई जवाब नहीं आता क्योंकि जो है कोई सिग्नल ये नहीं लगा पा रहे थे। अब क्या करें हमारे पायलट जी, बहुत डर जाते हैं, बहुत डर सहम जाते हैं, इन्हें समझ में आते हैं भाई अब तो मैं मरूंगा, अब मेरे को कौन बचाएगा, मैं कहाँ ले आया अपने प्लेन को। तो ये बहुत ज़्यादा परेशान हो जाते हैं और तभी इनको एकदम से क्या दिखता है, उस काले घने अंधेरे के अंदर इनको एक और एरोप्लेन दिखता है। क्या दिखता है, suddenly he saw a black aeroplane by his side which had no lights on its wing. तो ये याद रख, और उसका जो पायलट था, वो जो हमारे राइटर है, उसको ऐसा इशारा करता है कि मुझे फॉलो करो, मुझे फॉलो करो, ठीक है।
और उस
तो हमारे राइटर उसको एक बच्चे की तरह फॉलो करना शुरू कर देते हैं और वो बहुत खुश होते हैं उसको फॉलो करते हुए। आफ्टर सम टाइम उनको रियलाइज़ होता है कि भैया मेरा जो फ्यूल टैंक है अब तो वो बिल्कुल ख़त्म होने वाला है, अब अगर मैं जो है लैंड नहीं करूँगा तो हमारा प्लेन क्रैश हो जाएगा। और तभी क्या होता है, सामने से वो कहते हैं कि बादल छट जाते हैं, बिल्कुल सारे बादल हट जाते हैं और उनके सामने नीचे क्या आ जाते हैं, दो लॉन्ग स्ट्रिप्स आ जाते हैं, यानी कि रनवे आ जाता है और ये उस रनवे पे अपने प्लेन को लैंड करा देते हैं, ठीक है। अब ये प्लेन उतार दिया इन्होंने अपना, फिर ये आसमान में देखते हैं भैया वो ब्लैक एरोप्लेन वाला कहीं नहीं, कोई नहीं दिखता, इधर उधर देखते हैं कोई ब्लैक एरोप्लेन वहाँ पर खड़ा हो लैंड हो रखा, वो भी नहीं था। तो बड़े कंफ्यूज हो जाते हैं, यार अभी तो मेरे को आसमान में ऊपर वो मदद कर रहा था, मैंने लैंड करा है मतलब उसने भी करा होगा। कंफ्यूज होके वहाँ पे जो कंट्रोल रूम था जहाँ पे इन्होंने लैंड करा था रनवे पे, उस वाले कंट्रोल रूम में जाके वहाँ पे जो लेडी थी उससे पूछते हैं कि प्लीज़ मुझे बताओ कि ऊपर मेरे अलावा कौन सा प्लेन था जिसने मेरी मदद करी है, उसने मुझे तूफान में से निकाला है। तो वो लेडी इनको हंस के बताती है, सर आपके अलावा आज कोई प्लेन ऊपर तूफान में नहीं, कोई इतना तूफानी आपके जैसा कोई नहीं है, कोई ने माउंटेन ड्यू नहीं पी आज कि तूफान में प्लेन लेके पहुँच जाए, आप ही एक अकेले इंसान हो जो ऊपर वहाँ भटक रहे थे। तो ये बड़े हैरानों के बाहर निकलते हैं उस ऑफिस में से और ये सोचते हैं कि भाई फिर वो कौन था, कौन था जिसने मेरी वहाँ तूफ़ान में निकालने में मुझे मदद करी और फिर जब मेरा फ्यूल टैंक ख़त्म होने वाला था तो मेरा प्लेन लैंड भी करा दिया, कौन था वो। ये क्वेश्चन मार्क पे ये वाला चैप्टर आपका एंड हो जाता है। तो जो है अब तुम खुद सोच लो कि क्या हुआ होगा, किसने मदद करी होगी ब्लैक एरोप्लेन के पायलट की। तो इसके क्वेश्चंस भी रेडी है, but that we will study in the question answer series.
तो अब स्टार्ट करते हैं
ठीक है, अपना next chapter from the diary of Anne Frank. ठीक है, ये चैप्टर एग्जाम के लिए बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। इस चैप्टर में आपको बताया जाएगा कि भाई जब एन फ्रैंक ने अपनी डायरी लिखी थी तो उनकी डायरी में जो उन्होंने अपने स्कूल के डेज मैंशन करे थे दैट यू विल स्टडी. अब एन फ्रैंक कौन है पहले आप ये जान लो। तो एन फ्रैंक थी एक जूइश लड़की जो जो है हॉलोकॉस्ट की विक्टिम रही थी। हॉलोकॉस्ट मतलब जब हिटलर ने भाई जूस पे अत्याचार करना शुरू कर दिया था, तो ये भी उन्हीं में से एक थी। तो एन फ्रैंक जो थी इनका जन्म हुआ था जर्मनी के अंदर, बट जर्मनी से फिर इनके पापा इन इनकी पूरी फैमिली को लेके धीरे धीरे कहाँ शिफ्ट हो जाते हैं, एम्स्टर्डम में शिफ्ट हो जाते हैं, जिससे कि जो है वहाँ पे तो जूस के ऊपर इतना अत्याचार नहीं हो रहा था, वहाँ तक हिटलर नहीं पहुँचा था, तो ये वहाँ शिफ्ट हो जाते हैं। बट अनफॉर्चुनेटली क्या होता है, ये हिटलर वहाँ एम्स्टर्डम भी पहुँच जाते हैं और वहाँ पे भी लोगों के ऊपर अत्याचार करना शुरू कर देता है। तो एन फ्रैंक कहाँ चली जाती है, एन फ्रैंक के फादर अपनी पूरी फैमिली को लेके अपने ऑफिस की बिल्डिंग के छत के ऊपर ना हाइडिंग पे चले जाते हैं। तो ये मैं आपको इसलिए बता रही हूँ, हमारे चैप्टर तो अलग तरीके से शुरू है, बट ये स्टोरी का बैकग्राउंड दे रखा है, you need to know it, पता नहीं एग्जाम में कोई क्वेश्चन आ जाए। तो फिर एन फ्रैंक के फादर अपने बच्चों को और अपनी वाइफ को लेकर और उनकी बॉस की फैमिली भी होती है, ये हाइडिंग पे रहते हैं और उस हाइडिंग पे भी एन फ्रैंक जो है अपनी ये डायरी जिसके बारे में अभी आप पढ़ोगे, जिसका नाम वो किटी रखती है, उसे अपने साथ में रखती है और डायरी लिखती है। बट अनफॉर्चुनेटली इनको उस जो है हाइडिंग पे, हाइडिंग मतलब छुप के रह रहे होते हैं ये लोग पुलिस वालों से, हिटलर से, बट इन्हें पकड़ लिया जाता है, एन फ्रैंक को कॉन्सेंट्रेशन कैंप में डाल दिया जाता है, वहाँ पे उनकी डेथ हो जाती है। और जब इनके फादर ही बसते हैं इनकी पूरी फैमिली में से, इनका उनका नाम होता है ऑटो फ्रैंक, तो जब वो बाहर आते हैं तो वो इनकी इस डायरी को पब्लिश कराते हैं। I am telling you all of this क्योंकि अब की बार आपका पेपर पैटर्न बहुत डिफरेंट है, तो इट can कोई भी क्वेश्चन आपको बन के आ सकता है। तो अब जो ये डायरी उनकी पब्लिश हुई तो आज हम उनकी डायरी का वो किस्सा पढ़ेंगे जब उन्होंने डायरी लिखना शुरू शुरू करा था तो व्हाट she did ठीक है। तो एन फ्रैंक को अपनी डायरी कौन से बर्थडे पे मिली थी? जब वो थर्टीन ईयर्स की थी ना तो थर्टीन वाले बर्थडे पे उनको वो डायरी अपनी मिली थी। And when she started writing diary उन्हें बहुत अजीब लग रहा था। कह रही मुझे डायरी लिखते हुए ना बड़ा अजीब लग रहा है कि मैं तेरह साल की बच्चे की लाइफ के बारे में जानने को कौन ही इंटरेस्टेड होगा। और ये बात उनकी बहुत आयरॉनिकल साबित होती है। उन्होंने डायरी लिखने से पहले ये सोचा था कि कौन ही उनकी डायरी को पढ़ेगा। आज के समय में वर्ल्ड की बेस्ट सेलर नॉवेल्स में से एक है उनकी ये डायरी, ठीक है। और वो सेकंड बात ये भी कहती है कि मैं ये डायरी पढ़ने उसी को दूँगी जो मेरा बहुत अच्छा फ्रेंड होगा, जो मेरे फ्रेंड नहीं होंगे मैं उन्हें नहीं पढ़ने दूँगी। बट ये भी आयरॉनिकल है, पूरी दुनिया ने उनकी जो है डायरी पढ़ी है और वो उनके फ्रेंड बने हैं उनकी डायरी पढ़ने के बाद में, ठीक है। अब उनकी जो ये डायरी है वो लिखने का रीज़न भी बताती है। अब why did Anne Frank write diary, आपको ये क्वेश्चन आ सकता है कि उन्होंने डायरी लिखना शुरू क्यों करा। तो उन्होंने डायरी लिखना शुरू इसलिए करा था वो क्योंकि वो कहती है मैं बड़ी अकेली हूँ। अकेली इसलिए नहीं हूँ कि मेरा कोई दोस्त नहीं, कह कहने को तो मेरे बहुत दोस्त है, तीस लोगों को तो मेरा दोस्त कह सकते हो, मेरे रिश्तेदार भी है, फैमिली वाले भी बहुत अच्छे हैं, बहन है, भाई बहन है, मम्मी है, पापा है, मासियाँ हैं, सब है मेरे फैमिली में, दादी भी है मेरी, बट फिर भी जो है मैं बहुत अकेलापन महसूस करती हूँ, कोई एक ऐसा इंसान नहीं है जिसको मैं अपने सारे सीक्रेट्स बता सकूँ। तो इसलिए ये डायरी है मेरी, मैं इसको अपने सारे के सारे सीक्रेट्स बताऊँगी। तो वो डायरी को पूरा अपना इंट्रोडक्शन देती है, मैं एन हूँ, उनके मम्मी पापा की शादी कब हुई, उनकी बहन का नाम कब है, क्या है, ये सब कुछ उसे बताती है और फिर अपनी डायरी लिखना शुरू करती है। अब एक इन्फॉर्मेशन एन हमें और देती है कि जो उनकी ग्रैंड मदर थी उनसे वो एन बहुत ज़्यादा क्लोज थी। जो उनकी ग्रैंड मदर थी उनकी डेथ हो तो वो बहुत ज़्यादा परेशान होती है, बाद में अपनी जो है दादी जी को एन जो है बहुत ज़्यादा मिस भी करती है।
आता है। हो जाती है जब।
अब हम चलते हैं एन की डायरी के उस अकाउंट पे जो हमें पढ़ना है। तो एन अपनी डायरी में एक दिन के बारे में बताती है जिस दिन उनके क्लास में बहुत ज़्यादा शोर हो रखा था, हंगामा हो रखा था, ठीक है। तो ये जून का जो है ये डेट आप देखो, इस डेट की ये डायरी लिखी होती है उन्होंने। तो वो जो है लिखती है उस डायरी के अंदर, बताती है कि उनकी क्लास में बहुत ज़्यादा जो है ना बड़ा शोर हूटिंग हो रही है। क्यों हो रही है? क्योंकि उनकी क्लास में आज उनका रिजल्ट अनाउंस होने वाला है और हर बच्चा कन्फ्यूज़ है कि वो पास होंगे या नहीं होंगे। तो वो जो है कहती है मैं अपने लिए और अपने दोस्तों के लिए तो श्योर हूँ कि हम लोग पास हो जाएंगे, बट वो कन्फ्यूज़ है, टीचर्स का उन्हें कोई भरोसा नहीं है कि पता नहीं टीचर किसको पास कर देंगे किसको पास वो नहीं करेंगे। अब एन फ्रैंक के स्कूल में उनकी कहते हैं बहुत सारे टीचर्स हैं, नौ टीचर्स हैं, बाकी सबसे उनकी बनती है, बस एक टीचर है उनके मैथ्स के टीचर, उनका नाम है मिस्टर केसिंग, उनकी एन फ्रैंक से बिल्कुल नहीं बनती। क्यों नहीं बनती? क्योंकि एन जो है मैथ्स क्लास के अंदर बैठ के बहुत सारे गप्पे मारती हैं और सर उन्हें डांटते हैं। अब एक दिन क्या होता है, एन बताती हैं कि भाई मेरी मैथ्स की क्लास थी, मैं बहुत बातें कर रही थी, तो सर ने मुझे पनिशमेंट दी, बट जो कि वो मैथ्स के टीचर थे तो वो सिंपल सी पनिशमेंट नहीं देते, वो बड़ी अनोखी सी पनिशमेंट देते हैं। वो एन को कहते हैं कि तुम्हें एक जो है घर से होमवर्क लिख कर लाना है, तुम्हें एक एस्से लिख कर लाना है, किसके ऊपर, चैटर बॉक्स के ऊपर। चैटर बॉक्स कहते हैं ना, हमारे टीचर भी हमारे को बक बक करते रहते हो, तो चैटर बॉक्स के ऊपर उनको एस्से लिख के लाने को कहते हैं। अगले दिन वो बहुत बेहतरीन से एस्से लिख के अपनी क्लास में प्रेजेंट करती हैं और सर फिर उन्हें कुछ नहीं कहते। सब बड़े हैरान हो जाते हैं, वाह क्या लेटर लिखा है, क्या ऐसे लिखा है उन्होंने, क्योंकि उनकी राइटिंग स्किल तो है ही बढ़िया ना भाई, क्या नॉवल लिख दी उन्होंने तेरह साल की उम्र में, मतलब अपनी डायरी लिखी वो नॉवल बाद में बन गई, तो उनकी राइटिंग स्किल तो बेहतरीन थी ही।
तो वो बढ़िया सा ऐसे लिखती है और उस दिन बॉक्स के ऊपर पूरा एस्से लिख देती है।
चार्टर सर उन्हें
अब उस एस्से में इन्होंने क्या लिखा, उन्होंने ये लिखा कि सर मैं बहुत कोशिश करूँगी कि मैं बातें ना करूँ, बट ये थोड़ा पॉसिबल नहीं है क्योंकि स्टूडेंट हूँ मैं और स्टूडेंट का तो ट्रेट होता है, स्टूडेंट का तो तरीका है कि स्टूडेंट बातें ही करेंगे, स्टूडेंट लाइफ बातें करने के लिए बातें तो करेंगे ही ना हम क्लास में, तो मैं फिर भी जो है ट्राई करूँगी बातें ना करूँ। और फिर सेकेंड आर्ग्यूमेंट ये देती है कि मैं अगर कोशिश करूँगी भी तो मैं बातें करना नहीं लीव कर सकती क्योंकि ये मेरा इनहेरिटेड ट्रेट है। आपने इनहेरिटेड ट्रेट पढ़े हैं क्या होते हैं, तो ये मुझे इनहेरिटेड ट्रेट मेरी मम्मी से आया है, मेरी मम्मी बहुत बातें करती है तो मैं भी खुद को बातें करने से रोक नहीं सकती हूँ, तो मैं क्या कर सकती हूँ, ये वो जो है अपने चैटर बॉक्स वाले ऐसे में लिख देती है। तो ऐसे आर्ग्यूमेंट सुन के सुन के उनके मैथ्स वाले सर उन्हें एक दो दिन तक कुछ नहीं कहते हैं, क्लास में उन्हें बातें करने देते हैं। अब जब वो फिर से बहुत ज़्यादा बातें कर रही होती है तो सर देते हैं सेकंड पनिशमेंट। अब सेकंड पनिशमेंट लाइफ चार्ट में लिख दो जल्दी से। सेकंड पनिशमेंट में सर अब उन्हें जो है ऐसे लिखने को देते हैं इनकॉरेजेबल चैटर बॉक्स पे। इनकॉरेजेबल मतलब क्या होता है, जो सुधरने नहीं वाला, ना सुधरने वाला, जिद्दी ढीठ हो गया एकदम से। तो वो उनको इस बात पर जो है फिर से ऐसे लिखने को देते हैं इनकॉरेजेबल चैटर बॉक्स। वो लिखती हैं बढ़िया से, ऐसे दिखा देती है टीचर को, एक आधे दिन उन्हें फिर पनिशमेंट मिलती। अब वो थर्ड डे समझ लो कुछ दिनों बाद, मतलब सुन लो हफ्ते के बीच में ही आप मान लो वो नहीं मानती, बातें करती रहती है। तो अब सर को आता है गुस्सा और सर क्या करते हैं, डांटते वाटते नहीं है सर, उन्हें अब बहुत चैलेंजिंग सा एस्से लिखने को देते हैं। अब वो चैलेंजिंग एस्से का टॉपिक क्या था, quack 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 said mistress chatterbox. अब वो बड़ी परेशान हो जाती है कि भाई इसमें मैं क्या लिखूँ, उन्हें कुछ समझ नहीं आ रहा होता है क्योंकि जो सारे ओरिजिनल आइडियाज़ थे उनके दिमाग पे चैटर बॉक्स को लेकर वो अब वैनिश हो चुके थे। अब क्या सोचूं वो चैटर बॉक्स पे। तो उनकी एक फ्रेंड होती है साने, वो कहती है मैं तेरी मदद करूँगी, वो साने की हेल्प लेती है और उस ऐसे को वो पोएम के फॉर्म में लिखती है, वर्स के फॉर्म में। अब उस ऐसे में जब वो उन्होंने लिखा और सर को सुनाया, उसके बाद तो कभी सर ने उन्हें कोई पनिशमेंट नहीं दी। क्यों? क्योंकि उन्होंने इस ऐसे में क्या लिखा कि एक फैमिली है डक्स की, ठीक है, डक होती है ना बत्तखें, कि क्या करती हैं बत्तख, क्वैक क्वैक करती हैं। तो वो डक की फैमिली में क्या हुआ, जो फादर डक था उसने क्या करा, अपने जो बच्चे थे, जो उसके डकलिंग्स थे, उनको जो है, जो छोटे छोटे बच्चे जो क्वैक क्वैक करते थे उनको मार दिया, जान से मार दिया उनको। क्यों मार दिया? पीटा उन्हें, मार दिया, बिकॉज वो हर दिन क्वैक क्वैक करते रहते थे, तो उसने इरीटेट होकर उनको मार दिया। अब ये जो है उन्होंने बहुत फनी वे में प्रेजेंट करा था और वो कहीं ना कहीं अपने सर को जो है एक इशारा दे रही थी और अंदाज़ा दे रही थी कि भाई हम तो स्टूडेंट हैं, हमारा तो काम ही है बातें करना, तो इसलिए उन्होंने ऐसी पोम लिखी। अब वो कहती है कि मेरी ये पोम को थैंक गॉड जो है मेरे इस ऐसे को मेरे जो टीचर है मैथ्स के, उन्होंने पॉजिटिवली लिया। वो एक बहुत ही अच्छे टीचर का एग्जाम्पल है। उन्होंने उनके जो है इस ऐसे को कि ऐसे फादर ने बच्चों को मार दिया, उसको पॉजिटिवली लिया। इनफैक्ट उस ऐसे को जाके हर क्लास में सुनाया कि देखो एन ने कैसे ऐसे लिखा है, और उसके बाद उन्होंने एन को बातें करने से भी मना नहीं करा और फिर उन्हें वो उनके टीचर काफ़ी अच्छे भी लगने लगे। तो वो जो है मैथ्स टीचर का करेक्टर स्केच मैं आपको कराऊंगी, बहुत इंपॉर्टेंट है आपके एग्जाम के लिए, ठीक है जी। तो विद दिस ये वाला चैप्टर भी खत्म। अब पढ़ते हैं हम अपना अगला chapter from the diary of Dan Frank के बाद में जो आता है हमारा ग्लिम्पसेस ऑफ इंडिया का बेकर फ्रॉम गोवा। ये तो बहुत ही प्यारा सा चैप्टर है। इस चैप्टर में जो हमारे राइटर हैं वो याद कर रहे हैं गोवा के उन दिनों को जिन दिनों में बेकर्स जो है गोवा में बहुत फ़ेमस हुआ करते थे और साथ ही के साथ में उन दिनों में जहाँ पे बेक जो है गोवा के अंदर पोर्चुगीज़ रूल रहा करता था। तो भाई जैसे अगर आपको पता हो तो गोवा के ऊपर बहुत समय तक, बहुत सालों तक जो है पोर्चुगीज़ की कॉलोनी रहा है गोवा। और पोर्चुगीज़ रूल करते थे। तो पोर्चुगीज़ तो चले गए, बट जो पोर्चुगीज़ के जो खाने थे वो आज के समय पे भी गोवा में बहुत फ़ेमस है। अगर आज भी अगर आप कभी गोवा जाओ तो वहाँ पे आपको बेकर्स दिख जाएँगे। गोवा में बेकर्स को पैडर बोला जाता है, P A D E R padders. बहुत सारी बेकरीज अभी भी गोवा में है। तो हमारे जो ऑथर है हमें अब बचपन की अपनी कहानी बताएँगे कि जब पोर्चुगीज़ का रूल चल रहा था उस ज़माने में जब पैडर घर के बाहर ब्रेड बेचने आता था तो क्या माहौल रहता था और क्या कुछ कैसा सब कुछ चलता था, ठीक है। तो authors recalls the childhood days, ठीक है। तो the writer remembers his childhood days when the baker used to be their friend, companion and guide. तो वो जो है ना बेकर को क्या कहते हैं, इसको मार्क कर लो, ये लिख दो जल्दी से लाइव चैट के अंदर। वो बेकर को क्या कहते हैं, फ्रेंड कहते हैं, कंपेनियन कहते हैं और अपना गाइड कहते हैं, ठीक है। दोस्त क्यों कहते हैं, कंपेनियन क्यों कहते हैं, गाइड क्यों कहते हैं, वो मैं आपको बता दूंगी। तो जो बेकर होता है उसको क्या कहा जाता है, ये भी याद कर लो, बेकर को कहा जाता है पैडर। उनकी सोसाइटी में बेकर को क्या कहा जाता है, पैडर कहा जाता है गोवा के अंदर। और जो है बेकर क्या बेचता है, बहुत टेस्टी टेस्टी ब्रेड बेचने आता है। कब आता है बेकर? ट्वाइस अ डे, दो बार उनके घर के बाहर आता था। वो कब? उनके बचपन में। दो बार क्यों आता था? एक बार सुबह आता था भरी हुई बास्केट लेकर, एक बार दोपहर के समय में खाली बास्केट लेकर आता था। जब बेकर आता था तो वो एक जो है अपने साथ लकड़ी का डंडा लेकर आता था, एक बैम्बू का डंडा होता था वो, और वो ना स्पेशली मेड होता था, तो उसको ऐसे बनाया गया होता था कि उसमें घंटी लगी होती थी और जब उसको बजाया जाता था तो उसमें से आवाज़ आती थी, झंग झंग करके उसमें से आवाज़ आती थी। तो वो बच्चे के जो है ऑथर बताते हैं, जब हम छोटे होते थे, हम सो रहे होते थे, जैसे ही हमें बेकर की आवाज़ आती थी उसकी घंटी बजने की, हम भागते हुए अपने कमरों से बाहर निकलते थे। और उससे जो है ब्रेड लेने के लिए नहीं, वो कहते नहीं ब्रेड हम नहीं लेते थे, ब्रेड तो जो हमारे यहाँ की जो सर्वेंट होती थी वो ले लिया करते थे। हम लोग क्या लिया करते थे, हम बच्चे जो है क्या एक गोल ब्रेड होती थी, ब्रेड बैंगल्स होती थी स्वीट स्वीट, वो खाने के लिए भागते थे। बट वहाँ पे क्या करता था, जब वो बच्चे जो है भाग के जो है उनको जो है ब्रेड बैंगल लेने जाते थे तो कई बार बेकर उन्हें डांट भी दिया करता था। अब मैंने आपको कहा है ना, ब्रेकर क्या था, उनका फ्रेंड था, कंपेनियन था और गाइड था। तो यहाँ पे देखो बेकर इतना अच्छा उसका व्यवहार होता था कि वो बच्चों को सिखाने की कोशिश करता था। जैसे कि आप ये देखो डिलीवरिंग द लोव्स में, as the baker came he would call out the lady of the house and wish her good morning. जब भी बेकर जो है ब्रेड डिलीवर करता था तो वो जो सामने वाला जो भी उसे ब्रेड रिसीव करता था उसको गुड मॉर्निंग करता था, ठीक है, कि गुड मॉर्निंग। ये बच्चों को एक सीख दे रहे हैं कि जब भी आप बड़ों से मिलो या किसी से भी मिलो तो आप उन्हें पहले विश करो, ये नहीं बस पैसे लिए और अपने सामान बेच दिया काम हो गया, नहीं, वो गुड मॉर्निंग विश करता था। जब बच्चे बहुत मिसबिहेव करते थे, इधर उधर से घूम फिर के उसकी ब्रेड की बास्केट में यूँ झाँक रहे होते थे कि हमें पहले स्वीट ब्रेड दे दो, तो वो उनका थोड़ा सा डांट भी देता था।
माइल्ड रिब्यूक लिखा है। रिब्यूक मतलब हल्का सा डांट देता था। तो आप इमेजिन कर सकते हो कि उनका बेकर्स के साथ ऐसा जो है इतना अच्छा रिलेशन हुआ करता था, इतना रिस्पेक्ट होती थी बेकर की सोसाइटी में कि बेकर उनके बच्चों को थोड़ा सा हल्का सा डांट भी देते थे उनको मैनर्स सिखाने के लिए कि बेटा नहीं नहीं ऐसे मत करो, तो आप अच्छे से खड़े हो, पहले जो है मैं ब्रेड दूंगा उसके बाद तुम्हें बैंगल्स दूंगा, ठीक है। तो चिल्ड्रन व्हाट, उसके बाद जब वो जो है जो हमारे ऑथर याद करते हैं उस वाली ब्रेड की खुशबू को, वो कहते हैं मेरे को इतने समय हो गया, मैं इतना जो है बचपन में अगर आज भी मैं याद करूँ तो वो ब्रेड की खुशबू मेरे नाक में आ जाती है, अरोमा उनकी नाक में जो है वो आ जाता है, ठीक है। अब बच्चे जो है फिर वो कहते हैं हमें जैसी वो बैंगल्स मिलती थी ब्रेड की, हम बिना ब्रश करे जो है वो खा लिया करते थे टी के साथ में, ठीक है। अब importance of bread and traditional ceremonies, तो गोवा के अंदर जब भी कोई फेस्टिवल सेलिब्रेट होता है तो ये जो ब्रेड, वो कहते हैं उस ज़माने में, हमारे ज़माने में, तो वो गोवा के जितने भी बेकर्स होते थे वो हमारे लिए बहुत ज़रूरी होते थे। बिना बेकर की ब्रेड के कोई मैरिज पॉसिबल नहीं थी, ना ही कोई और फंक्शन पॉसिबल होता था। जैसे कि डॉटर की जब एंगेजमेंट होती थी, जब लड़की की एंगेजमेंट होती थी तो उनकी मदर सैंडविचेस बनाती थी, उसकी ब्रेड बेकर लाता था। बोलिनाज नाम की एक स्वीट होती थी जिसे क्रिसमस और बाकी फेस्टिवल्स पे बनाया जाता था, उसकी ब्रेड बेकर से आती थी। तो बेकर उनकी सोसाइटी में ट्रेडिशनल सेरेमनीज़ के लिए यानी कि त्योहारों के लिए भी बहुत इंपॉर्टेंट था, ठीक है। अब बेकर के पहनावे और बेकर के प्रोफेशन के बारे में वो लास्ट में हमें बताते हैं, ठीक है। तो ये जो नोट्स है इससे आपका पूरा चैप्टर रिवाइज हो रहा है, इससे आपको आंसर बनाने की टेक्निक भी पता चल रही है। This I will provide you in the Google Drive. Proper CBSE के बताया गया नोट्स में से ये जो है मैंने बनाया है आप लोगों का, तो ये आपको पूरी CBSE के गाइडलाइंस में बना हुआ स्टडी मटीरियल है, ठीक है। चलो बेकर की ड्रेस के बारे में बात करते हैं। तो बेकर एक्चुअली क्या पहना करते थे? बेकर एक ड्रेस पहनते थे जिसको कहा जाता था कबाई, के ए बी ए आई, कबाई। क्या होती थी ये? एक सिंगल पीस की लॉन्ग फ्रॉक होती थी, उनके घुटनों तक आती थी और साथ में उसके जो है, जो है इस वाली ड्रेस को आप याद कर लो, मुझे कमेंट सेक्शन में बता दो, इसको कहा जाता था कबाई। फिर वो कहते हैं धीरे धीरे बेकर्स ने एक और ड्रेस पहननी शुरू कर दी, ये बेकर की सेकेंड ड्रेस थी, ठीक है। कबाई तो पहनते ही थे, एक ड्रेस ऑन पहननी शुरू कर देते, वो होती थी शर्ट, वाइट कलर की समझ लो या कोई भी कलर की शर्ट बेकर लोग पहनते थे और साथ में जो है ट्राउज़र पहनते थे, जिन्हें हम लोग अपनी लैंग्वेज में कैपरी कहते हैं, ठीक है। बट हमारे ऑथर ने क्या बताया है, which was shorter than the full length ones, यानी कि जीन्स जितनी नहीं होती थी, शॉर्ट होती थी जीन्स से, and longer than the half pants, half pant यानी कि जो शॉर्ट्स और निक्कर होती है उससे थोड़ी सी लंबी, तो वो क्या होती है भाई, कैपरी होती है ना। तो बाद में बेकर लोग वाइट शर्ट पहनते थे और कैपरी पहन के आते थे वो ब्रेड को बेचने के लिए। और वो कहते हैं आज के ज़माने में हमारे यहाँ जब भी अगर कोई गोवा के अंदर हमारी गलियों के अंदर कोई ये पहन के चला जाए ना, कैपरी पहन के चला जाए, तो उसको सब लोग पैडर पैडर कहते हैं, पैडर मीनिंग बेकर, ठीक है। अब वो फाइनली हमें बेकर के प्रोफेशन के बारे में बताते हैं कि भाई हमारे यहाँ के बेकर ना काफ़ी अच्छे खासे जो है पैसा कमा लिया करते थे। बेकर यूजुअली जितना अपना बिल कलेक्ट करता था वो एंड ऑफ द मंथ में करता था, और बेकर का जितना भी हिसाब होता था घर की एक दीवार पे पेंसिल से लिख लिया जाता था। और बेकर का प्रोफेशन प्रॉफिटेबल इसलिए था क्योंकि बेकर की ब्रेड के बिना ना ही लोगों की सुबह की शुरुआत होती थी, ना ही उनका नाश्ता बनता था। और साथ ही के साथ में वो कहते हैं अगर हम बेकर्स को देखें ना तो वो प्रॉपर खाते पीते घर के लगते थे, उनको देखो तो उनका चेहरा ही में और उनके सर्वेंट्स का चेहरा इतना खुश दिखता था और वो इतने प्लम फिजिक के होते थे, यानी कि मोटे ताज़े होते थे। तो उनको देख के कहते हैं ना खाते पीते घर का है, तो ऐसा बिल्कुल उनको देख के लगता था कि अच्छा खासा इनका प्रोफेशन चल रहा है। तो विद दिस ये चैप्टर भी आपका कंप्लीट होता है। तो मैंने आपको in detail everything I have taught you. तो क्या हो गया, बेकर इन गोवा, आपको पहले उन्होंने बताया कि अभी भी है, ऐसा नहीं आप पोर्चुगीज चले गए तो now bakers are not famous in Goa, अब भी हैं। फिर वो अपने चाइल्डहुड को रिकॉल करते हैं, बेकर कैसे सुबह सुबह आता था, बेकर कैसे डिलीवर करता था लोव्स को, क्या कितनी इंपॉर्टेंस है बेकर की उनकी सोसाइटी में, बेकर का पहनावा क्या है, बेकर का प्रोफेशन प्रॉफिटेबल है, ठीक है। ये शॉर्ट नोट्स भी बने हुए हैं, ये बाद में अगर आपको प्रोवाइड कर दूंगी। आप पढ़ते हैं अगला चैप्टर कूर्ग। तो कूर्ग जो है एक तरीके का, जैसे हम व्लॉग्स देखते हैं ना, एक तरीके का ये व्लॉग है, बट इसको हम स्टडी कर रहे हैं। कहाँ है कूर्ग जो है एक बहुत ही ब्यूटीफुल जगह है। ऐसा लगता है कि भाई ये जो है स्वर्ग से एक टुकड़ा हमारी धरती पे आ गया हो। कूर्ग जो है इतनी ब्यूटीफुल जगह है। कहाँ पे है ये? स्मॉलेस्ट डिस्ट्रिक्ट है कर्नाटका की, ठीक है। अब कूर्ग जो है इतना ब्यूटीफुल है, बट यहाँ पे क्या है, बहुत सारे रेन फॉरेस्ट हैं, यहाँ पे बहुत ज़्यादा बारिश होती है। तो कूर्ग जाने का सबसे बेस्ट महीना होता है सितंबर से मार्च का। अगर आपको कूर्ग घूमने जाना है तो आप सितंबर से मार्च के बीच में जाइए, ठीक है। कूर्ग के अंदर बहुत अच्छी वाइल्ड लाइफ है, बहुत सारा फ्लोरा है, बहुत सारा फौना, और वहाँ पे कॉफ़ी प्लांटेशन बहुत ज़्यादा करी जाती है, यानी कि कॉफ़ी के बड़े बड़े प्लांटेशन हो रखी है। और ब्रिटिशर्स के ज़माने के बंगलो हैं और उनको जो है बहुत बड़े बड़े पेड़ होते हैं। अगर आप कूर्ग जाओ तो ऐसे पेड़ों की चादर ढकी हुई है कूर्ग पे, और बारिश भी बहुत होती है, तो वेरी ब्यूटीफुल। जैसे हम नेचर को, अगर आपको नेचर आपके दिमाग में जैसा आता है ना, तो नेचर को एंजॉय करना हो तो कूर्ग एक ऐसी जगह है, ठीक है। अब जो कूर्ग के लोग हैं, जो लोग कूर्ग के अंदर रहते हैं, उनको लेकर दो बातें चलती हैं कूर्ग के अंदर कि कुछ लोग कहते हैं कि जो कूर्ग के लोग हैं वो अरेबिक डिसेंडेंट्स हैं, यानी कि अरब अरब वर्ल्ड से आए लोग हैं, और कुछ लोग कहते हैं कि वो ग्रीक है, ठीक है। तो अब ग्रीक क्यों कहा जाता है वो जान लो। कुछ लोग ग्रीक जो है कूर्ग के लोगों को इसलिए मानते हैं क्योंकि जो है अलेक्जेंडर जो है उस वो ग्रीक था, तो अलेक्जेंडर की जो आर्मी थी, ऐसा कहा जाता है कि जब वो वापस जा रहे थे तो अलेक्जेंडर की आर्मी का कुछ एक टुकड़ा जो है यहाँ नीचे कूर्ग में जाके सेटल हो गया था, और नॉर्मल हमारे यहाँ के जितने इंडियन लोग थे उनके साथ जो है वो उनकी शादी हो गई और आगे उनका जो है आगे ऐसे ट्रेडिशन बढ़ता रहा। तो इसलिए कहा जाता है कि शायद कूर्ग के जो लोग हैं वो ग्रीक ट्रेडिशन के हैं। और वो डिफरेंस हमें कैसे पता चलता है कि उनके जितने भी राइट्स होते हैं, राइट्स मतलब जो उनकी प्रथा है, जो उनके जितने भी ट्रेडिशंस होते हैं, आप यहाँ देखो their culture is present in their marital tradition, शादी करते समय जो कुछ भी रस्में होती है ना, और जो भी कुछ जो है उनके राइट्स होते हैं, जो भी फेस्टिवल पे अलग अलग रस्में होती है, तो वो काफ़ी ना ग्रीक वालों से मिलती है। इसलिए कहा जाता है कि शायद जो अलेक्जेंडर की आर्मी का टुकड़ा यहाँ रह गया होगा, फिर वहाँ पे से वो लोग यहाँ सेटल हो गए हम लोगों के साथ में, एंड इस वजह से कहा जाता है कि शायद ये लोग ग्रीक डिसेंडेंट है। अब बात करते हैं अरेबिक डिसेंडेंट क्यों कहा जाता है, क्योंकि जो कोदावूस है ना, who are कोदावूस, तो कूर्ग के लोगों को ही कोदावूस कहा जाता है, क्योंकि कूर्ग का एक नाम दा गु भी है। तो एग्ज़ाम में अगर के O D A G U आ जाए तो कंफ्यूज मत होना दीदी, हमने तो कूर्च पढ़ा था, कोदागू क्या है? तो कूर्च को कोदागू भी कहते हैं, इसलिए कूर्च के रहने वाले लोगों को कोदावूज कहते हैं। तो ये लोग एक लॉन्ग ब्लैक एम्ब्रॉयडरी कोट पहनते हैं, ठीक है। क्या पहनते हैं? एक लॉन्ग ब्लैक कोट के लोग जो ड्रेस पहनते हैं क्या है, मैंने क्या बताया, लॉन्ग होती है, ब्लैक कलर की होती है कोट टाइप, और उस पर एम्ब्रॉयडरी वाली एक बेल्ट बांधते हैं, उसको कुपिया बोला जाता है।
सो कूर्च
And this dress resemble to kufiya जो कर्डिश और अरब लोग पहनते हैं। अब कर्डिश और अरब लोग भी एक ऐसी ड्रेस पहनते हैं ब्लैक कलर की जिसपे एम्ब्रॉयडरी वेस्ट बेल्ट होती है, उसे कहते हैं कुफिया। अब तुम कंफ्यूज हो गए कुपिया और कुफिया में, तो जो कुपिया है वो कौन पहनते हैं? डबल पी वाले तो कूर्च के लोग पहनते हैं, और जिसमें एफ आ रहा है वो कर्डिश और जो अरब लोग हैं वो पहनते हैं। इनके इस ड्रेस की वजह से भी कहा जाता है कि शायद ये लोग कौन है, दीज आर अरेबिक डिसेंडेंट. उसके बाद हमें बताया गया है कि कूर्च के जो लोग हैं, जो जनता है कूर्च की, जो मेल है फीमेल है, वो बहुत ही ब्यूटीफुल लोग हैं। और जो यहाँ के लोग हैं वो अपने करेज के लिए, अपने हिम्मत, अपने साहस, अपनी जो है इस चीज़ के लिए बहुत ही ज़्यादा फेमस है। अगर आप कूर्च जाओगे तो ये लोग हॉस्पिटेबल भी बहुत है, बहुत इज्जत करते हैं, बहुत अच्छी मेहमान नवाजी करते हैं। एंड साथ ही के साथ में हमारे इंडिया का जो कूर्च का रेजिमेंट है वो मोस्ट डेकोरेटेड, डेकोरेटेड मतलब बहुत सारे मेडल्स मिले हैं हमारे कूर्च के रेजिमेंट को। इवन जो हमारी आर्मी के फर्स्ट जनरल थे, जनरल करियप्पा, वो भी एक कूर्जी ही थे, ठीक है। तो ये बात आपको बता रखी है। और कूर्च के लोगों को इतना भरोसा मान, इतना ज़्यादा जो है स्ट्रॉन्ग, इंडिपेंडेंट एंड भरोसेमंद, रिस्पॉन्सिबल माना जाता है कि यहाँ के लोगों को फायर आर्म्स यानी कि बंदूक रखना अलाउड है बिना लाइसेंस एंड परमिट के, जो हमारे यहाँ कहीं और नहीं होता है। फिर कूर्च की हम ब्यूटी के बारे में बात करते हैं, जो कूर्च की नेचुरल ब्यूटी है। तो कूर्च जो है वहाँ पे बहुत ही बढ़िया फॉरेस्ट है, वहाँ पे अलग अलग टाइप के बर्ड्स है, एनिमल्स है, लंगूर, स्क्विरल, ये वो, एलिफेंट्स, सारे बर्ड्स है, किंगफिशर भी दिख सकती है आपको। बहुत अच्छा फ्लोरा फौना है हमारे कूर्च का। साथ ही के साथ में कूर्च में बहुत सारी ट्रैकिंग ट्रेल्स बन रखे हैं जहाँ लोग जाके ट्रैकिंग कर सकते हैं। इवन बोरिंग इंसान भी वहाँ जाके एडवेंचर स्पोर्ट्स में इनग्रॉस हो जाता है। लास्ट में उन्होंने हमें बताया कि कूर्च में जो है एक ब्रह्मगिरी हिल्स है, अगर आप वहाँ पे ट्रैक करके जाओगे तो वहाँ से आपको कूर्च का पेनोरामिक व्यू दिखेगा, यानी कि पूरा कूर्च जो है आपको नीचे दिखाई देगा उस ऊँची पहाड़ी पे चढ़ के। एंड then कूर्च में से एक रोप ब्रिज जाता है जो एक आइलैंड पे लेके जाता है, जो है निसर्गधामा, ठीक है। अब वहाँ पे क्या है, वो जो आइलैंड है आप उस रोप ब्रिज को क्रॉस करके जाओगे तो उस आइलैंड पे इंडिया की जो है टिबेटियन मॉन्क्स की जो है सिविल सेटलमेंट है, वहाँ पे मोनेस्ट्री है। वहाँ पे अगर आप जाओ उस रोप ब्रिज को क्रॉस करके निसर्गधामा में तो वहाँ पे आप मॉन्क्स को देख सकते हो रेड और येलो ऑचरे, यानी कि उनके उस अटायर के अंदर।
उनके मेडिटेशन।
तो ये है ब्यूटी कूर्च की, आपने पढ़ लीजिए। अब आते हैं हम अपने नेक्स्ट चैप्टर पे जो आ गया हमारा टी फ्रॉम असम। तो टी फ्रॉम असम तो बहुत ही मस्त चैप्टर है। दो दोस्त हैं, राजवीर है और दूसरा है प्रांजल। अब ये याद रख लो कि जो राजवीर है वो पहली बार असम जा रहा है और जो प्रांजल है वो असम में ही रहता है। और इसके पापा जो है एक टी एस्टेट के, क्योंकि असम की चाय तो पता ही आपको वहाँ बहुत चाय उगती है, वो एक टी एस्टेट के मैनेजर है। तो ये असम में क्यों जा रहा है, ये जो है प्रांजल राजवीर को लेके, क्योंकि ये दोनों बच्चे राजवीर और प्रांजल दिल्ली में पढ़ते हैं। अब इन ये बोर्डिंग स्कूल में पढ़ते हैं, अब इनकी छुट्टियाँ हो रही हैं तो प्रांजल ने कहा, राजवीर चल मैं तुझे असम घुमा के लाता हूँ। तो अब राजवीर और प्रांजल दोनों ट्रेन में बैठ के जा रहे हैं असम। अभी ये राजवीर कभी पहले असम नहीं करा है तो ये असम की ब्यूटी देखकर मेस्मराइज्ड हो जाएगा। रास्ते में जो है जब ये देखेगा ना असम को तो ये बहुत सारी बातें ये होमवर्क करके लाया है, क्योंकि असम में चाय बिकती है, चाय बनती है, सॉरी चाय को उगाया जाता है, तो उस चाय के लेकर जितने भी लेजेंड्स हैं, यानी कि चाय कहाँ बनी, कहाँ शुरुआत हुई, चाय की पूरी विकिपीडिया अपने दिमाग में ये बसा के लाया है राजवीर, और हमें इस चैप्टर में वो बताने वाला है, ठीक है। तो Rajveer is very excited to see the beautiful scenery, greenery and tea plantations outside. तो इनकी जब ट्रेन जा रही होती है तो ट्रेन ना एक जगह स्टेशन पे रुकी होती है, चैप्टर ऐसे स्टार्ट होता है, तो हर कोई वहाँ पे ट्रेन में ना कप लेकर चाय पी रहा होता है। तो राजवीर अपने दोस्त प्रांजल को बताता है कि प्रांजल भाई तेरे को पता है पूरी दुनिया में 80 crore, 80 crore cup of tea जो है रोज़मर्रा में कंज्यूम करी जाती है एक दिन में। तो प्रांजल बड़ा हैरान हो जाता है। प्रांजल जो है और जो राजवीर है दोनों ही डिटेक्टिव नॉवेल्स के फ़ैन है। अब जब ये भैया बहुत लंबा सफ़र है ना दिल्ली से जो है असम तक का, तो उस पूरे रास्ते में प्रांजल तो डिटेक्टिव नॉवल पढ़ रहा है। अब राजवीर भी डिटेक्टिव नॉवल का फैंस है, बट आज वो जो है डिटेक्टिव नॉवल नहीं देख रहा है। Rajveer looks at the scenery outside and is mesmerised by the beauty. वो असम के जो वो फील्ड्स आ रही हैं, खेत आ रहे हैं, उसकी ब्यूटी से मेस्मराइज्ड है। वो ग्रीनरी देख रहा है बाहर, सॉफ्ट ग्रीन पैडी की फील्ड जो चावल के खेत आ रहे हैं उसको देख रहा है। फिर जब टी बुशेस आनी शुरू हुई, वो उसको देखकर जहाँ तक उसकी आंखें जा रही हैं वहाँ तक चाय पत्ती के खेत हैं, वो देखकर उनको बहुत ही ज़्यादा हमारा जो राजवीर है वो खुश हो रहा है, क्योंकि राजवीर पहली बार जो है वो गया है कहाँ पे, वो गया है पहली बार असम में। अब जैसे ही एक टी टी एस्टेट आती है जहाँ पे यानी कि टी को प्लग करा जा रहा होता है, उधर एक फैक्ट्री होती है, चिमनी होती है, उसमें से धुआं निकल रहा होता है, तो राजवीर बड़ा एक्साइटेड होकर कहते हैं वो देखो देखो देख वहाँ पे क्या है अपने दोस्त को। तो जो है वो बताता है उसका दोस्त प्रांजल, भाई अब हम असम में एंटर कर चुके हैं, सबसे ज़्यादा टी जो है पूरी दुनिया में यहाँ उगाई जाती है, तो अब तो तुम्हें बहुत सारे टी एस्टेट्स दिखेंगी, तो टेंशन मत ले। तो अब राजवीर जो है कुछ बड़े इंपॉर्टेंट इंपॉर्टेंट बातें, मैंने कहा ना पूरी विकीपीडिया इसके दिमाग में पूरे टी को लेकर, तो अब ये प्रांजल को वो बताता है कि ये प्रांजल को कहता है राजवीर कि भाई तुझे पता है टी की डिस्कवरी, डिस्कवरी मतलब कि टी कहाँ पे बनी, शुरुआत कहाँ से हुई, इसको लेकर बहुत लेजेंड्स है, यानी कि कहावतें हैं बहुत पुराने ज़माने से जो चलती आ रही हैं। तो जब ये लेजेंड वर्ड प्रांजल सुनता है, क्योंकि ये डिटेक्टिव नॉवल का फ़ैन है, तो तब ये एक्साइटेड हो जाता है, कहता है अच्छा भाई लेजेंड है, मुझे पता क्या लेजेंड्स है टी को लेकर, टी के डिस्कवरी को लेकर। तो अब राजवीर बताएगा लेजेंड्स। पहला लेजेंड ये कहता है भाई, पहला लेजेंड एक चाइनीज़ लेजेंड है, जहाँ पे कहा जाता है कि एक एम्परर था, यानी कि एक किंग था, वो जब भी पानी पीता था तो पानी को उबाल के पीता था। एक बारी उबलते समय उसके पानी में कुछ पत्तियाँ गिर गई और वो टी लीव्स थी, फिर उसको टेस्ट बहुत अच्छा लगा तो उसके बाद से टी को एज अ बेवरेज वहाँ पे कंज्यूम करने लगे, ठीक है। तो चाइना में वो कहता है शायद चाइना में जो है टी स्टार्ट हुई क्योंकि वो एम्परर के जो है बॉइलिंग वाटर में गलती से गिर गई थी, टी लीव्स टेस्ट अच्छा लगा तो वहाँ से चाय पत्ती का डिस्कवरी हो गई, ठीक है। नेक्स्ट वो कहते हैं कि इंडियन लेजेंड है कि एक बुद्धिस्ट मॉन्क थे जिनका नाम था बोधि धर्मा, यहाँ गिवन नहीं है, बट उनको क्या था, उनको मेडिटेशन करते हुए नींद आती थी तो उन्होंने आईलिड्स अपनी आँख की पलके को कट कर दिया। उस आँख की पलकों से टेन टी के प्लांट्स ग्रू हुए out of the eyelids and उन अगर प्लांट्स की जो उन उन अगर जो है प्लांट की पत्तियों को अगर तोड़ के जो है चाय बना के पिया जाए तो वो नींद नहीं आने देती। तो ये हमारे यहाँ का एक लेजेंड है कि चाय पीने से नींद नहीं आती है, ठीक है। तो ये चीज़ जो है वो उसको बताता है। तो ये इंडियन लेजेंड, चाइनीज़ लेजेंड दोनों एग्जाम में आ सकते हैं, you have to learn it, ठीक है। अब वो ये भी बताता है कि ये जो वर्ड्स है चाय, चीनी, ये सब कौन से वर्ड्स है, ये सब चाइनीज़ वर्ड है, ये चाइनीज़ ओरिजिनेशन से आए हैं। एंड यूरोप के अंदर यानी कि जो यूरोप है वहाँ पे जो है चाय को ना एज अ बेवरेज नहीं पिया जाता था, एज अ मेडिसिन पिया जाता था सेवनटीन सेंचुरी तक। तो मतलब कि पहले अब अंग्रेज ब्रिटिशर्स बहुत चाय पीते हैं ना ये, बट यूरोप में, यूरोप ब्रिटिशर यूरोप में ही तो है, तो वो ये बताता है कि नहीं यूरोप के अंदर ना सत्रहवीं सदी तक, सेवनटीन सेंचुरी तक तो चाय को एज अ मेडिसिन पिया जाता है कि तबीयत खराब तब पिया जाता है, बाद में एज अ बेवरेज कंज्यूम किया जाने लगा। अब लास्ट में वो लोग पहुँच जाते हैं मरियाना जंक्शन पे, यानी कि जहाँ से उनके माता पिता जो थे प्रांजल के उन्हें रिसीव करने आ रहे थे, वो अब एक गाड़ी में बैठते हैं और प्रांजल के पापा की जो जग टी एस्टेट है जिसका नाम है देखी परी टी एस्टेट, वहाँ पहुँचते हैं। अब जब वहाँ जाने का रास्ता भी बहुत ब्यूटीफुल होता है, राजवीर उसको भी बहुत ज़्यादा इंजॉय करता है। और जैसे ही वो सडनली वहाँ पहुँचते हैं तो एक ट्रैक्टर निकल रहा होता है जिसमें टी लीव्स भरी पड़ी होती हैं और वो बाहर जो है जो भेजी जा रही होती है पूरे वर्ल्ड में डिलीवर करने के लिए और हमारी कंट्री में। तो उसको देखकर जो है राजवीर बोलता है कि सर सर ये वो है ना, ये वो स्प्राउटिंग सीज़न चल रहा है ना, ये न्यूली स्प्राउटेड लीव्स है ना, और ये जो स्प्राउटिंग सीज़न है मई से जुलाई तक चलता है ना, और ये पूरी दुनिया में बेस्ट क्वालिटी की टी प्रोवाइड करता है। तो फिर जो प्रांजल के पापा होते हैं वो बहुत खुश होते हैं, उनका नाम है मिस्टर बरुआ। वो समझ जाते हैं कि ये बच्चा बहुत अच्छा खासा होमवर्क करके आया है, पूरा ये पहले जान के आया है कि भाई असम में कैसे कौन से महीने में कौन सी टी उगाई जाती है, पोर्ट करी जाएगी, सब वो जो है समझ के पढ़ के ये बच्चा आया है।
जाती है कैसे वो
तो वो खुश होते हैं, कहते हैं वेरी गुड बेटा, अब तुम तो बड़ा अच्छा होमवर्क करके आए हो। तो ये कहता है सर मुझे अभी भी बहुत कुछ सीखना है। तो ये बहुत ही ब्यूटीफुल चैप्टर है, यहाँ आपको राजवीर के ऊपर बहुत क्वेश्चन आ सकते हैं कि एक ऐसा बच्चा होना, तो सोचो पढ़ाई में इसका कितना इंटरेस्ट होगा। तो ये जो है ये आपको यहाँ पे ये दिखाया जा रहा है कि ये पूरी पढ़ाई करके आया, स्टडी करके आया, अगर ये किसी नई जगह पे जा रहा है उसे देखने। इसके बेसिस के क्वेश्चन यहाँ पे रेडी है जो नेक्स्ट वीडियो में कवर कर लेंगे। अब आते हैं हम अपने अगले चैप्टर, बहुत सिंपल बहुत interesting chapter Michbal the otter, ठीक है जी।
शुरू करते हैं हम अपना नेक्स्ट
चैप्टर जिसका नाम है मिचबल द ऑटर, बहुत ही प्यारा सा चैप्टर है। यहाँ पे हमारे जो राइटर हैं मैक्सवेल जी वो बताएँगे कि कैसे जब उन्होंने ऑटर को पेट करा तो उन्हें कैसा लगा और कितना ही इंपॉर्टेंट पार्ट बन गया था उनकी लाइफ का वो ऑटर। ऑटर क्या होता है? ऊदबिलाव एक जानवर होता है ये, उसको ये पेट करते हैं। तो इनका जो डॉग था उसकी डेथ हो गई थी, तो उसके बाद में बहुत परेशान थे, सोचते थे कि क्या कभी ये दोबारा पेट रख पाएँगे या नहीं। तो फिर ये डिसाइड करते हैं कि ये ऑटर को पेट करेंगे। कब डिसाइड करते हैं? ये अपने दोस्त के साथ जा रहे थे सदर्न इराक, एक शहर के अंदर जो है बसरा। अब वहाँ जाते हुए रास्ते में अपने दोस्त को भी अपने मन की इच्छा जाहिर करते हैं कि भाई मैं सोच रहा हूँ मैं एक ऑटर को पेट कर लूँ। तो इनका दोस्त कहता है हाँ भाई तू ऑटर को पेट कर लियो, वैसे भी यहाँ पे अरब वर्ल्ड में यानी कि यहाँ इराक के अंदर बहुत लोग अपने घर पे ऑटर्स को पालते हैं और यहाँ पे टिग्रिस मार्शेस में जो है ऑटर्स आराम से मिल जाएँगे। और जहाँ पे तुम रहते भी हो, तुम स्कॉटलैंड में रहते हो, वहाँ पे कैमस्फियरना है पास में, यानी कि वो जगह जहाँ पे पानी है, तो ऑटर्स को पानी पसंद होता है, तो बढ़िया है भाई तू एक ऑटर पाल लियो। तो ये डिसाइड कर लेते हैं। अब फिर ये जिस काम से बसरा गए थे वहाँ पहुँचते हैं कॉन्सुलेट जनरल के ऑफिस में, वहाँ ये अपने किसी मेल का मेल आना होता है इनका, उसका वेट कर रहे होते हैं। अब क्या होता है, इनका तो मेल नहीं आता है बट इनके दोस्त का मेल आ जाता है और वो चले जाते हैं। इनको अपने मेल के लिए लगभग पाँच दिन तक वेट करना होता है और जिस दिन इन्हें अपना मेल मिलता है और ये वापस अपने रूम में जाते हैं तो इनके रूम के अंदर दो अरब लोग बैठे हुए थे और जो है वो अपने साथ में एक बोरा लेकर आए हुए थे और वो बोरा जो था थोड़ा सा मूवमेंट करा था, हिल रहा था। तो ये देखते हैं तो वो जो अरब लोग थे वो इनके हाथ में वो बोरा पकड़ाते हैं और एक लेटर पकड़ाते हैं, वो इनकी दोस्त की तरफ से था। इनके दोस्त ने इनको एक ऑटर गिफ्ट करना था क्योंकि इन्होंने उसको बोला था कि मुझे एक ऑटर चाहिए। एंड जैसे ही उन्होंने ऑटर को उन्होंने जो है उस सैक को ओपन करा तो वो कहते हैं एक स्मॉल ड्रैगन लाइक क्रीचर निकला। ये ऑटर उन्हें कैसा लग रहा था, एक छोटा सा मेडिवल ड्रैगन लग रहा था, कोटेड विद मड, इतनी मिट्टी से वो भरा हुआ था। वो कहते हैं बहुत समय लग गया उसकी वो पूरी डस्ट और मिट्टी को उसमें से हटाने में। तो पूरा फरी बहुत ही ब्यूटीफुल क्यूट सा था वो ऑटर, ठीक है। अब जो वो ऑटर था उसको धीरे धीरे हमारे जो ऑथर है उससे उसका प्यार बहुत ज़्यादा बढ़ जाता है। पहले दिन तो जब वो ऑटर उनके घर पे आता है तो वो बिल्कुल ही कोई इंटरेस्ट नहीं दिखाता, सराउंडिंग में चुपचाप बैठा रहता है। बट अगले ही दिन वो हमारे ऑथर के पास में जाके उनकी गोद में बैठ जाता है और पूरा दिन उनके साथ में रहता है। धीरे धीरे वो यूज टू हो जाता है उनके साथ में। अब ऑटर का उन बारे में उनको ये पता चलता है कि उसको पानी से खेलना बहुत पसंद होता है। वो उस ऑटर का नाम भी रख देते हैं क्या, मिजबिल। तो वो मिजबिल उसका नाम रख देते हैं एंड वो उसके लिए एक बेल्ट बना देते हैं। जैसे डॉग को हम कॉलर लगाते हैं वैसे ही ये उस मिजबिल के लिए एक बेल्ट बना देते हैं और उससे उसको जो है अपने पूरे घर में घुमाते हैं और कहीं भी जाना हो। तो एक दिन वो देखते हैं कि ये जो मिजबिल है ये क्या करता है, ये ना बाथरूम में जा रहा होता है भाग भाग के। और जैसे ही वो वहाँ जाके देखते हैं तो ये देखते हैं कि वो मिजबिल ना पानी की जो टूटी होती है उसको खोल रहा होता है। कभी कभी गलत डायरेक्शन में भी टूटी को खोल देता है तो फ्रस्ट्रेट होता है, बट क्या करता है पानी की टूटी स्प्लैश करके पानी को खेलता है। तो तब उन्हें समझ में आता है कि भाई ऑटर का जो ये एक जो है एक हैबिट होती है कि ये पानी को स्टिल नहीं रहना चाहते, पानी को खेलते रहना देना चाहते हैं, हर समय पानी से खेलते हैं। अब ये जो ऑटर था, he use to play with the rubber balls, marble toys, ये सबसे बहुत फेवरेट था उसका। वो हर समय घर में मार्बल्स हो गई और वो हो गए टॉयज़ हो गए इधर उधर, उससे पूरा दिन घर में जो है खेलता रहता था। अब ऑथर का काम बसरा में कंप्लीट हो चुका था, अब उन्हें वापस जाना था लंदन, ठीक है।
तो अब वो फ़्लाइट करने के लिए लंदन के लिए जो है जाते हैं तो वहाँ पे फ़्लाइट वाले उन्हें कहते हैं कि वो पेट को अपने साथ अलाउड नहीं करेंगे, उनको जो है वो मना कर देते हैं। तो फाइनली वो क्या करते हैं, वो एक पेरिस की एयरवेज थी, पेरिस की एयरवेज थी, ब्रिटिश एयरलाइन तो उन्हें परमिशन नहीं देती है, तो वो एक दूसरी एयरलाइन से परमिशन लेते हैं, तो वो उन्हें परमिशन दे देती है कि आप अपने जो पेट को अपने साथ लेके जा सकते हो, बट तभी ले जा सकते हो अगर उसे आप एक बॉक्स में पैक करके लेके जाओगे। तो ऑथर ऐसे ही करते हैं, एक स्मॉल बॉक्स बनाते हैं ऑटर के लिए और उसको जो है प्लेन में जाने से कुछ घंटे पहले उस बॉक्स में रख देते हैं और खाना खाने चले जाते हैं। अब जैसे ही ऑथर हमारे खाना खा के आते हैं मैक्सवेल जी, तो वो देखते हैं भाई मिजविल जो है वो वो बॉक्स के जो है किनारे जिसमें वो मिजविल को रख के गए थे उसमें से खून निकल रहा था। वो जो बॉक्स खोल के मिजविल को देखते हैं तो वो बहुत डर जाते हैं देख के, उसने उस बॉक्स को कुतर दिया था और उसकी वजह से उसको भी चोट लग गई थी और खून भी निकल रहा था मिजविल का, तो वो बहुत डर जाते हैं। बट अब उनके पास टाइम नहीं बचा तो उनका प्लेन बिल्कुल निकलने वाला था, तो वो टैक्सी लेते हैं, मिजविल को थोड़ा अच्छे से रखते हैं उसके अंदर, उसको प्यार करते हैं और पहुँच जाते हैं एयरपोर्ट और जाके प्लेन में बैठ जाते हैं। अब जब वो प्लेन में जाके बैठते हैं तो वहाँ की जो एयर होस्टेस थी उसके ऊपर आपको क्वेश्चन आ सकता है, वो बहुत ही प्यारी लड़की थी, वो हमारे ऑथर की मदद करती है, वो उस जो है हमारे ऑथर मछली देते हैं उसको जो वो मिजविल के लिए लाए थे फ्रिज में रखने के लिए, और उसे बताते हैं कि उसके पेट के साथ क्या क्या हुआ है, कैसे उसको चोट लग गई इस बॉक्स में रहने की वजह से। तो वो एयर होस्टेस इतनी अच्छी थी, वो हमारे ऑथर को सजेस्ट कर दिया आप चाहो तो इसे अपनी गोद में बिठा सकते हो, आप थ्रू आउट द प्लेन में जब आप रहोगे तो आप इसे अपनी गोद में बिठा लो, इसे बॉक्स में डर लग रहा होगा तो। बट तभी क्या होता है, जैसे ही हमारे ऑथर उस बॉक्स को खोलते हैं तो मिजबिल गायब हो जाता है, यानी कि वो प्लेन में इधर उधर घूमना शुरू कर देता है और प्लेन में मच जाती है अफरा तफरी। जस्ट इमेजिन आसमान में प्लेन है और वहाँ अफरा तफरी मची है कि एक जो है ऑटर वहाँ पे घूम रहा है और वहाँ पे लोगों को ऑटर पता भी नहीं था, कोई कहते चूहा है, कोई कहता है क्या है क्या है, और पूरी अफरा तफरी का माहौल हो जाता है प्लेन में। एंड फाइनली वो जब ऑटर है उस वो थोड़ी देर ऐसी शैतानी वेतानी करके हमारे जो ऑथर है मैक्सवेल जी उनके पास वापस आके प्लेन में बैठ जाता है। तो थोड़ी बहुत उसने शैतानी प्लेन में भी करी। अब वो लंदन जाके सेटल हो जाते हैं, एक फ्लैट में वो लंदन में रह रहे होते हैं, वहाँ पे भी ये ऑटर जो है हमारे मैक्सवेल जी के साथ रहता है और बहुत खेलता है। भाई साहब इसको खेलने का इतना शौक था, एक सूटकेस था इनके पास टूटा हुआ, उस पर खेलता रहता था, मार्बल्स को गिरा गिरा के उल्टा लेट जाता था और अपने पेट पे मार्बल्स रख के जगलिंग करता था, बढ़िया मज़े से ये जो ऑटर था ये खेलता रहता था। अब हमारे ऑथर क्या करते थे, इसको ना जो हमारा ये ऑटर था इसको शाम को घुमाने ज़रूर लेके जाते थे लंदन की स्ट्रीट्स पे। अब जब भी लंदन के नॉर्मल लोग इसको देखते थे तो उन्हें पता नहीं था कि ये क्या है। जैसे मुझे भी आज से पहले इतनी नॉलेज नहीं थी कि ऑटर कौन सा एनिमल होता है, जब तक मैंने ये चैप्टर नहीं पढ़ा था। सीरियसली मैं इस चैप्टर को पढ़ के समझे कि हाँ ऊँट बिलाओ, मैंने देखा हुआ है बहुत बार डिस्कवरी पे और इधर उधर, बट अब मुझे पर्टिकुलरली नहीं पता था कि ये ऑटर एनिमल होता है। तो वैसे ही लंदन के लोगों को नहीं पता था ये कौन सा एनिमल है। कोई कहता था ये बड़ी स्क्विरल है, कोई कहता था सील है, कोई कहता था ब्रोंटोसॉर है, डायनासोर, मतलब एक तरीके से मानो अलग अलग सब गेसेस करते रहते थे, किसी को नहीं पता था ये कौन सा जानवर है। और ये वहाँ पे भी अजीबोगरीब हरकतें करता था अपनी मिजबिल। जब भी ये लंदन की सड़कों पे चलता था तो जैसे छोटे बच्चों की अपनी अपनी हैबिट्स होती है ना कि एक आध जो है सीढ़ियों को टाप के जाएंगे, इधर उधर लैम्प पोस्ट को जो है ऐसे क्लैप करते हुए जाएंगे, वैसे ये क्या करता था जो हमारा ऑथर है जब वो घूमने जाते थे तो उनके घर के पास में एक स्कूल आता था, उसकी एक दीवार थी, ज़्यादा ऊँची नहीं थी, तो ये उस दीवार पे कूद जाता था और पूरा उस दीवार के दो यार्ड्स तक चलता था। तो स्कूल के जितने लोग होते थे, टीचर्स से लेके बच्चों तक, वो डिस्ट्रैक्ट होकर देखते रहते थे, भाई ये क्या जा रहा है हमारे स्कूल की दीवार पे से। अब फाइनली हमारे ऑथर कहते हैं कि ये मेरा जो ऊदबिलाव है मिजबिल, इसको देखकर सबसे बढ़िया रिएक्शन तो एक आदमी का था जो रोड पे कंस्ट्रक्शन वर्क का काम कर रहा था। वो ना अपना काम कर रहा था और उसने देखा इसको आते हुए, तो उसने अपनी मशीन को साइड में रखा और मुझसे पूछा, sir what's that suppose to mean, sir ये है क्या चीज़। यहाँ पे आपका ये चैप्टर भी कंप्लीट। ये चैप्टर कुछ नहीं है, ये चैप्टर सिर्फ और सिर्फ प्यार दिखा रहा है मैक्सवेल जी का अपने प्यारे ऊद बिलाव ऑटर के लिए, ठीक है। अब इसके क्वेश्चंस यहाँ पे गिवन है, बट क्वेश्चन अभी नहीं होंगे। अब चलते हैं अपने नेक्स्ट चैप्टर पे, वल्ली। तो वली है बहुत ही शैतान बच्ची, मैडम राइट्स द बस पे आ जाते हैं, बहुत शैतान है ये। ये जो है बहुत छोटी सी बच्ची है, सिर्फ और सिर्फ आठ साल की है। क्या तुम कभी बस राइड पे गए हो? क्या आप कभी बस में बैठे हो? या आपका कभी मन करता है कि आप ट्रेन में बैठ नहीं बैठे हो अभी तक, तो ट्रेन में बैठ के तो तुम बड़े हो चुके हो। आठ पाँच साल में ही ऐसा हो सकता है कि आप जो है ट्रेन पे ना बैठे हो, बस में बैठे हो। हम लोग तो घूम चुके ही हैं काफ़ी सारा। तो ये जब बच्ची आठ साल की थी तो इसका मन करता है कि भाई मैं ना बस राइड पे जाऊँ। क्यों इसका मन करता है? क्योंकि ये ना अकेली है, इसके आसपास में अपनी सोसाइटी में ना दोस्त नहीं है, ठीक है। ये गाँव में रहती है। अब दोपहर के समय में जब इसकी मम्मी सो जाती हैं तो ये जो है कोई दोस्त नहीं है, क्या करे क्या ना करे, तो ये अपने घर के बाहर दरवाजे पर खड़ी रहती है। वल्ली नाम है इसका, पूरा नेम है वल्ली माई, बट हम शॉर्ट में वल्ली कहते हैं। तो जब ये बाहर खड़ी रहती है तो ये बोर नहीं होती है। क्यों नहीं बोर होती है? क्योंकि इसने एक चीज़ को अपना बहुत ही ज़्यादा बढ़िया खेल बना रखा है। घर के बाहर से इसके जो इसका गांव है उसके बाहर से इसका घर पे सामने मेन रोड है, वहाँ से बस निकल के जाती है शहर को। अब ये रोज़ देखती है कि भाई वहाँ से गाँव से जो लोग बैठ के जाते हैं वापसी पे अलग लोग आते हैं, फिर अलग लोग आते हैं, फिर अलग लोग आते हैं। तो एक दिन ये बस को रोज़ आते जाता देख के इसके मन में एक डिज़ायर आती है कि यार मैं भी बस राइड पे जाऊँगी। बट ये बात कि इसको बस पे राइड पे जाना है ये अपने घर वालों को नहीं बताती। ये बहुत क्या करती है, ये अपने आप को ना बहुत शानी समझती है। ये सोचती है यार बस पे जाना है मुझे, मैं खुद ही, मेरे घर वाले तो लेके जाएंगे नहीं, मैं खुद ही प्लान करती हूँ एक दिन मैं बस पे घूमने जाऊंगी, ठीक है। तो ये बहन जी जो है हमारी वली जी बहुत चलाक है। इतना इसका बस पे राइड करने का मन करता था कि कभी अगर कोई इसकी दोस्त कह भी देना कि वो बस राइड पे गई है या जान पहचान में इसको सुनने में आ जाए इसकी एज ग्रुप का कोई भी बच्चा, वैसे तो चैप्टर में इसके ज़्यादा दोस्त नहीं है बट हाँ कुछ तो होंगे, एक आधा तो होगा क्लास का। अगर वो कभी कह देता था ना कि भैया मैं बस पे घूम के आऊँ, तो ये चिढ़ के उसको कहती थी प्राउड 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 प्राउड। क्यों कहती थी? इसको प्राउड का मीनिंग नहीं पता था क्या होता था, इसे लगता था ये मतलब कि एक कोई तरीका है कहने का सामने वाले को चुप कराने का। तो वल्ली के बहुत मन करता था कि भाई वल्ली जाए बस पे घूमने, वल्ली जाए बस पे घूमने। She became jealous of others जो भी जो है जाता था बस पे घूमने। तो अब वल्ली ने अपने दिमाग में पूरा प्लान कर लिया कि भाई मैं खुद जाऊंगी बस पे घूमने के लिए। एंड धीरे धीरे इसने छोटी छोटी डिटेल्स पता लगानी शुरू कर दी बस पे कैसे मैं घूमने जा सकती हूँ। जब भी इसका कोई नेबर बस से आता था या कोई भी बस से उतरता था, उनके कान लगा के ये बातें सुनती थी और इसे सारी माइन्यूट डिटेल्स पता चल जाती हैं। पहली डिटेल इसे पता चलती है कि बस का एक तरफ का किराया है तीस पैसे।
और बस जो है शहर तक पहुँचाने में 45 मिनट्स लगाती है। तो अब इसे समझ में आ जाता है कि भाई अगर इसे शहर तक घूमने जाना है तो, तो इसे 30 पैसों की ज़रूरत होगी और इसे लगभग 45 मिनट्स और 45 मिनट्स का टाइम जो है निकालना पड़ेगा अपने घर वाले जब इधर उधर होंगे कि ये वहाँ से घूम कर आ जाए। तो एक दिन ऐसा ही होता है स्प्रिंग आफ्टरनून। स्प्रिंग कब होता है? फरवरी मार्च में स्प्रिंग होता है। तो भाई यही फरवरी मार्च का महीना ही चल रहा था। दोपहर के समय में ये जो बस है ये निकल कर जा रही होती है और ये वली माई जो हमारी प्यारी सी बच्ची वली है ये जो है बस को रोकती है। उस समय बस में ज़्यादा भीड़ नहीं थी, सिर्फ छः सात पैसेंजर बस के अंदर थे और ये बस को रोकती है और बस पे चढ़ जाती है, ठीक है। अब जब वहाँ पे ये बस पे जाती है तो बस का जो कंडक्टर था वो बार बार वली को क्या ट्रीट करता है एज अ मैडम। वो बार बार वो इंसान बड़े हैरान हो जाते हैं कंडक्टर जी कि भाई ये इतनी छोटी सी बच्ची जो है क्या करने आई है। ये उससे पूछते भी है बेटा तुम अकेले आई हो, तो ये उनको अपने पैसे दिखाती है, हाँ मैं पैसे लेकर आई हूँ, मेरे को पैसे हैं, मेरे, मेरे को टिकट दो। तो वो कहते हैं मैडम जी आओ आप बैठो, मैडम के लिए जगह बनाओ। तो थ्रू आउट द चैप्टर जो कंडक्टर जी है जब ये बस में बैठती है उसको मैडम मैडम बुलाते हैं, तभी चैप्टर का नाम है मैडम राइड्स द बस. है बहुत चंटी है, बहुत चालाक सी है ये, तो ये बहुत ऑर्डर चलाएगी कंडक्टर के ऊपर। कोई इसे कहेगा कि तुम बच्ची हो तो कहेगी मैं बच्चे नहीं हूँ, मैं पैसे दे के आई हूँ। ऐसी रहने वाली है इसकी ये जर्नी, ठीक है। अब जो वो बस थी जिसमें वली बैठी थी वो बिल्कुल न्यू बस थी, सॉफ्ट उसके सीट कवर्स थे, लग्जूरियस लग रही थी, एक क्लॉक लगी हुई थी उसके अंदर, बहुत ही ब्यूटीफुली जो है बढ़िया से बनी हुई थी वो बस जो है अंदर से। अब वली को जो उसके जो वहाँ पे कंडक्टर थे बस के, वो बार बार मैडम मैडम करके बुलाते हैं और वली जैसे ही बस में बैठती है तो बस की खिड़की से बाहर देखने लगती है बाहर की ब्यूटी को। क्या क्या देखती है वो? कनाल को देखती है, वो पाम ट्रीज़ को देखती है, ग्रासलैंड को देखती है, माउंटेन्स को देखती है, ब्लू स्काई को देखती है, बहुत खुश होती रहती है सारी की सारी सीनरी को देख के। बीच में जो है एक आदमी जो थे वो इसको डांट मतलब आराम से आवाज़ लगा के कहते हैं कि बेटा तुम बैठ जाओ, ये सीट पे खड़े होकर खिड़की से बाहर देख रही थी क्योंकि इसकी हाइट छोटी है। तो वो अंकल इसे कहते हैं बेटा बैठ जाओ, आपको चोट लग सकती है, ऐसे खड़े होकर जाओगे तो। ये कहती है मैं कोई बच्चे नहीं हूँ, मैं अपनी टिकट देकर यहाँ पे आई हूँ। तो ये नहीं मानती उनकी बात में। इसे क्या लग रहा है इसने पैसे दिए तो मतलब ये जो मर्जी करे बस के अंदर। वो ये नहीं समझती कि ये अंकल उसकी परवाह कर रहे हैं, इसके लिए इसको कह रहे हैं कि बेटा तुम बैठ जाओ, ठीक है। तो, तो चलाक है ये, समझ रहे हो ना, ये वल्ली बड़ी चलाक है। अब क्या होता है फिर जब क्या होता है ये अगले स्टॉप पे आने वाले होते हैं तो स्टॉप पे बस रुकती है और बहुत सारे लोग बस के अंदर आके बैठ जाते हैं। समझ में आ रहा है ना बढ़िया से आपको, बहुत सारे लोग बस में आके बैठ जाते हैं। तो अब ये डर जाती है यार कहीं मेरी सीट ना छिन जाए, तो चुपचाप ये अपनी सीट के ऊपर बैठ जाती है। अब जब इसके बराबर में आके ना एक लेडी बैठ जाती है, वो लेडी क्या थी, वो बूढ़ी सी लेडी थी। वो देख के बच्ची को परेशान, वो कहते हैं बेटा तुम अकेली कहाँ जा रही हो, क्या कर रही हो ये अकेली, तुम कहाँ जाना है शहर में, एड्रेस पता है मम्मी पापा को तुम्हारे पता है। वो इसकी चिंता करती है। अब इस पर जो है गाइस याद कर लो, लाइव चैट में मुझे बता दो कि जो है लाइक कर दो जल्दी से इस वीडियो को, बताते रहो ओके ओके ओके। ये चैप्टर इस पर क्वेश्चन आ सकता है जो वो बूढ़ी आंटी ने कहा। वो परेशान हो जाती है वल्ली को देख के कि इतनी छोटी सी बच्ची, तुम्हें भी होगी ना चिंता अगर तुम छोटे से बच्चे को अकेले सफ़र करता हुआ देखोगे, येस और नो बताओ लाइव चैट में। तो उनको बड़ी हैरानी होती है बच्ची अकेले सफ़र क्यों कर रही है। तो ये उनको भी कहती थी नहीं नहीं मैं वो बच्चे नहीं हूँ, मैं अपने पैसे देकर आई हूँ ये वो। बट वो आंटी बड़ी परेशान होती है कि इतनी सी बच्ची अकेले बस में क्या कर रही है।
अब जो है वल्ली जो है रास्ते में जाते हुए जब वो खिड़की से बाहर देख रही होती है, एक काऊ को देखती है। वो काऊ ना रास्ते में बहुत ना मूव कर रही होती है इधर उधर कूद रही होती है। तो वल्ली को लगता है कि वो डांस कर रही है, बट एक्चुअली में वो डांस नहीं कर रही थी। ड्राइवर अंकल उसे बताते हैं कि वो जो काऊ थी वो डर गई थी क्योंकि लोग उसको हॉर्न मार रही थी। तो वल्ली उसको देख के बहुत ज़्यादा हंसती है, उसे लग रहा था काऊ क्या कर रही है, डांस कर रही है। Now finally they reach the town, ठीक है, वो टाउन पहुंच गए थे। बट टाउन पहुंचने से पहले ये सुन लो कि वल्ली ने ये पूरी प्लानिंग करने के लिए ना ये साठ पैसे बचाने के लिए बहुत सैक्रिफाइस करे थे। जब भी मेले में जाती थी कोई इसने कॉटन कैंडी नहीं खाई, कोई इसने मिंट टॉफ़ीज़ नहीं खाई, कोई इसने झूला नहीं झूला, साठ पैसे बचाने के लिए। ऊपर से इसने पूरी प्लानिंग भी करी कि ये अपने घर से दोपहर में निकलेगी उस समय जब इसकी मम्मी सो रही होंगी और लगभग उस समय तक पहुंच जाएगी जब इसकी मम्मी जागी भी नहीं होगी। पूरे ये टाइमिंग को भी अंदाज़ा लगा लेती है और साठ पैसे लेके ये गई है अपने बस में घूमने के लिए। इस पर सिर्फ साठ पैसे ही आने जाने का ही पैसा है इसके पास। अब ये टाउन पहुँचते हैं तो टाउन पहुँचते ही बस रुकती है और सब लोग बस से उतर जाते हैं, बट ये नहीं उतरती है। तो कंडक्टर अंदर बोलते हैं कि बेटा तुम उतरो बस से और आप जा सकते हो टाउन में। तो कहती है नहीं नहीं, मुझे आप मेरी वापसी की टिकट दे दो, मुझे वापसी की टिकट दो, मैं यहाँ से घर वापस जाऊँगी। तो वो बड़े हैरान होते हैं, कहते हैं तुम यहाँ शहर तक आई हो तो घूम लो नीचे जाके। तो कहते हैं अकेली तो मैं नहीं जाऊँगी, मुझे डर लगता है अकेले। तो इतनी तो समझदार है ये कि अकेले शहर के बाज़ार में घूमने नहीं जाना है, बट इसे बस राइड अकेले करने में कोई डर नहीं लग रहा था। तो वो कंडक्टर अंकल अब इसे ऑफर करते हैं, अरे तुम घूम आओ नीचे जाके, कहो तो मैं तुम्हारे लिए कोल्ड ड्रिंक ले आता हूँ। और जो ये कहती है मेरे पास पैसे नहीं है कोल्ड ड्रिंक पीने के, तो वो अंकल ये तो मैं तुम्हें कोल्ड ड्रिंक पिला देता हूँ। तो यहाँ पे वली में इतनी अकल थी कि स्ट्रेंजर से कुछ भी खाने पीने की चीज़ें नहीं लेनी है, तो ये उनको मना कर देती है, नहीं अंकल आप बस मुझे मेरी टिकट दो। कंडक्टर अंकल इसे इसकी टिकट देते हैं। कुछ समय बीतता है और फिर बस वापस चलती है इसके गाँव की तरफ। अब वल्ली वापसी पे भी उसी तरीके से पूरी ब्यूटी को एंजॉय करती है। ऐसा नहीं वापसी पे इसे कुछ अच्छा नहीं लग रहा था, बहुत ब्यूटीफुली सब कुछ देखते हुए ये वापस जा रही थी बस इनकी। रास्ते में इसको वही काऊ दिखती है जो रास्ते में इसको डांस करती हुई लग रही थी, जो कूद रही थी काऊ। अब वो जो काऊ थी गाइस वो सड़क के किनारे पे गिरी हुई थी और वो काऊ मर चुकी थी। अब वो काऊ को मरा हुआ देखकर तो वली बहुत डर जाती है, सहम जाती है।
को उसका
वो उनसे पूछती है कंडक्टर अंकल से ये क्या हुआ, तो वो उसे बताते हैं कि शायद किसी गाड़ी ने इसे टक्कर मार दिया है और इस वजह से इस काऊ की डेथ हो गई है। वली बहुत परेशान मायूस हो जाती है और अब सीट पे बैठ जाती है। अब उसका मन था बस वो घर पहुंच जाए किसी तरीके से, बहुत डरी सहमी हुई हो जाती है वो और ना बाहर देखती है कुछ नहीं। अब वो कहती है बस मैं घर पहुँचूँ। अब उसके घर की जगह आ जाती है, विलेज में जाके उसकी बस रुकती है। तो कंडक्टर अंकल कहते हैं मैडम जब आप दोबारा आना चाहो दोबारा आना राइड पे, एंड जो है भूलना मत अपने फेयर लाने के लिए, अपने पैसे लाने के लिए। वली उनको बाय बाय करके उतरती है। तो उसको सीख मिल चुकी है, बहुत क्या सीख मिल गई भाई, लाइफ डेथ तक की सीख उसको मिल गई अपने एक बस के ट्रिप पे। और जब वो घर जाती है तो भैया उसके पकड़े जाने का ना पूरा चांसेस था। उसकी मम्मी उसकी मासी के साथ बैठी हुई थी, वो मासी जो बहुत बातें करती हैं, ठीक है, तो उसकी मम्मी और मासी बैठ के बातें कर रही थी सो एंड सो। तो वो जो है जैसी घर में घुसती है इसकी मासी पूछती है बेटा कहाँ थी तुम, और ऐसी लैंग्वेज में पूछते हैं कि इसे पता था जवाब नहीं भी दूंगी तो कुछ नहीं कहेंगी। तो ये पूछती हैं बेटा कहाँ थी तुम, तो ये कुछ भी नहीं कहती, चुपचाप वहाँ जाके अपने घर में खड़ी हो जाती है। अब इसकी मम्मी और इसकी मासी कुछ बातें कर रही थी।
क्या बातें कर रही थी, डिस्कशन कर रही थी वो कि भाई क्या ही पता है दुनिया में क्या चल रहा है क्या नहीं चल रहा, हमें तो कोई अंदाज़ा ही नहीं है। तो तब ये वल्ली बोल पड़ती है हाँ बिल्कुल सही कह रहे हो आप, आप लोगों को कोई अंदाज़ा नहीं है दुनिया में क्या चल रहा है। तो यहाँ पे इसकी मम्मी और मासी गुस्सा हो जाती है, कहती है मतलब क्या है तुम इतनी सी बच्ची हमारे बड़ों के बीच में बोल रही हो, क्या क्या नहीं पता हमारे को। तो ये चुप हो जाती है और स्माइल करती है। अब ये हंसी क्यों थी और ये क्यों कह रही थी पता नहीं आप लोगों को दुनिया में क्या चल रहा है, क्योंकि उन्हें थोड़ी पता है बेटी क्या करके आई है, ये तो घूम आई है शहर दो घंटे लगा के, ठीक है। तो यही चीज़ जो है यहाँ पे आपका चैप्टर एंड होता है। ये बहुत ही चैप्टर में से मॉरल क्वेश्चन पूछे जा सकते हैं, क्योंकि what Valli did was totally wrong. ऐसे अकेले बस में जाना अकेले बच्चे के लिए बहुत गलत है, सेफ्टी पर्पसेस से भी और वैसे भी। और कहीं ना कहीं ये चैप्टर में आपको वल्ली के जो है ना माइंड पे क्वेश्चन आ सकते हैं कि क्या बढ़िया उसने टेक्निक बना के अपने प्लान को एग्जीक्यूट करा था। विद दिस ये चैप्टर भी कंप्लीट होता है। आते हैं हम अपने नेक्स्ट चैप्टर पे, द सरमन एट बनारस, ठीक है जी। तो सरमन एट बनारस को हम पढ़ते हैं। तो सरमन एट बनारस में हम लॉर्ड बुद्धा के बारे में पढ़ रहे हैं, हमें बुद्धा जी की लाइफ के बारे में बताया गया है और जो उन्होंने फर्स्ट सेरमन दिया था, सेरमन मतलब होता है रिलीजियस टीचिंग। जब भी कोई सेंट, जब भी कोई बहुत बड़े रिलीजियस टीचर कोई अपनी टीचिंग देते हैं उसको हम सेरमन कहते हैं। तो आओ पढ़ते हैं हम बुद्धा जी का पहला सेरमन। जब उन्होंने अपनी पहली टीचिंग दी थी तो वो कहाँ पे दी थी ये आप जानोगे। तो जो पहली टीचिंग बुद्धा जी ने दी थी वो कहाँ पे दी थी, वो उन्होंने दी थी बनारस में। और बनारस में उन्होंने किसको दी थी, किसा गौतमी नाम की एक लेडी को। तो जानते हैं उन्होंने किसा गौतमी जी को क्या समझाया था। तो किसा गौतमी जी जो थी उनके साथ एक बहुत बड़ी अनहोनी होती है कि उनका जो बेटा था उसकी डेथ हो जाती है। अब वो अपने उस बेटे की डेथ को एक्सेप्ट नहीं कर पा रही थी और वो उसकी बॉडी को लेकर आस पड़ोसियों के पास जाती थी और सबको कहती थी मेरी मदद करो, मेरी मदद करो, मेरे बेटे को जिंदा कर दो। तो उनमें से सब लोग उन्हें पागल पागल कहते थे, बट एक आदमी ने उन्हें कहा कि तुम जाओ साक्या मुनि बुद्धा के पास, यानी कि बुद्धा के पास जाओ, वो तुम्हारी हेल्प कर देंगे। तो जो है वो जाती हैं बुद्धा जी के पास मदद मांगने के लिए। तो बुद्धा जी उन्हें क्या सजेस्ट करते हैं, किसी को याद है तो लाइव चैट में बताओ बुद्धा जी ने उन्हें क्या कहा था। हाँ, तो बुद्धा जी उनको कहते हैं अगर तुमने सही बताया मुझे तो कि तुम ना एक काम करो, मैं आपके बेटे को ठीक कर दूंगा, एक घर से जो है एक हैंडफुल ऑफ मस्टर्ड सीड्स लेकर आओ, सरसों के दाने लेकर आओ हैंडफुल, ठीक है, और अगर कोई तुम्हें वो दे दे तो मेरे पास ले आना। तो वो जा रही होती है, इतने में ही बुद्धा जी ऐड करते हैं उस घर से लेकर आना हैंडफुल ऑफ मस्टर्ड सीड्स जिनके यहाँ कभी भी किसी की मृत्यु ना हुई हो, जिनसे वो प्यार करते हों। तो वो जाती हैं हर घर में, जिसके घर पे भी वो कहती थी मुझे हैंडफुल ऑफ मस्टर्ड सीड्स, तो हर कोई देने को तैयार होता था। बट जब वो पूछती थी कि आपके घर में कोई मरा तो नहीं है, तो हर कोई उन्हें यही कहता था हमें हमारे दुखों को याद मत दिलाओ। ऑब्वियसली सबने अपने किसी प्यारे इंसान को खोया था। तो फिर बहुत रात हो जाती है, आराम से जो है आप मान लो उन्होंने पूरा दिन लगा दिया एक एक घरों पे जाके। अब वो आराम करने के लिए दो मिनट रुकने के लिए थक के जो है किनारे पे बैठती हैं सड़क के, थक जाती हैं बिल्कुल, रात हो जाती है, किसी घर से उन्हें ऐसा घर नहीं दिखता जहाँ किसी की मृत्यु ना हुई हो।
जिससे वो मस्टर्ड सीड्स ले सके। तो उनकी नज़र पड़ती है जो वहाँ पे लाइट्स लगी हुई थी। लाइट्स जो होती थी वो क्या हो रही थी, गैस लाइट थी, पुराने ज़माने की बात होगी आप समझ लो। तो वो कहती है वो जो लाइटें वहाँ लगी हुई थी, लालटेन हो गई या जो भी लाइट होगी, तो वो फ्लिकर कर रही थी, जैसे कैंडल की लॉ फ्लिकर करती है ऐसे फ्लिकर कर रही थी और एकदम से बुझ जाती है। तो वो देखकर किसा गौतमी जी को बुद्धा जी का लेसन समझ में आ जाता है, जो वो उन्हें समझाना चाह रहे थे कि जैसे कि कैंडल की जो लॉ होती है, जो उसकी फ्लेम होती है वो बुझ जाती है, वैसे ही हमारी ह्यूमन लाइफ होती है, हमारा कुछ समय होता है इस अर्थ का पे आने का, और जब वो समय ख़त्म हो जाता है तो हम भी बुझ जाते हैं, हम भी चले जाते हैं। यानी कि वो समझ जाती हैं जो अर्थ की जो ये हमारे, अगर हम आए हैं दुनिया में तो हमें जाना ज़रूरी ही है, ऐसा होगा ही। तो वो बुद्धा जी के लेसन को समझ जाती हैं एंड वो अपनी गलती को समझती हैं कि वो बहुत सेल्फिश हो गई थी अपनी ग्रीफ के अंदर, जो वो ऐसी बात सोच रही थी। और ये चैप्टर आपका यहाँ पे एंड हो जाता है। तो इस चैप्टर में जो है बुद्धा जी ने हमें क्या सिखाया, दैट ये ग्रीफ करना, लैमेंट करना, परेशान होने से किसी की डेथ पे हम अपने आप को ही ज़्यादा दुख पहुँचाते हैं। कोई भी चीज़ इस दुनिया की है वो हमें बताते हैं, अगर वो इस दुनिया में आई है तो वो जाएगी ज़रूर। जैसे कि वो बताते हैं कि कोई पेड़ लगा होता है, फल जो है पेड़ पे जो है, अगर अगर कोई पेड़ पे कोई फल लगा है तो वो ज़रूर गिरता है। अगर कोई बर्तन बनाता है मिट्टी का पॉटर तो वो कभी ना कभी टूटता है। वैसे ही हर इंसान जो इस दुनिया में आया वो जाएगा ही। तो जो उसके नियर वंस होते हैं, डियर वंस होते हैं, जो उसके रिलेटिव्स होते हैं, उन्हें उसके जाने के बाद जो वो ग्रीफ करते हैं उससे सिर्फ और सिर्फ दुख होगा, दर्द होगा। और अगर वो उस ग्रीफ को अपनी लाइफ से हटा दे तो वो बहुत पीसफुल और ब्लेस बन जाएंगे। तो with this so with this जो है हमारा सेरमन एट बनारस चैप्टर भी कंप्लीट हो चुका है।
Okay guys,
वेट करना इंपॉर्टेंट क्वेश्चन की जो है हमारी सीरीज़ के लिए, उसमें मैं तुम्हें बढ़िया बढ़िया क्वेश्चन कराऊंगी, ठीक है। ऐसे भी नहीं होंगे कि तुम्हें लर्न ना हो इतने डिफिकल्ट क्वेश्चन, और ऐसे होंगे जो एग्जाम में दिखने वाले हैं, ठीक है। अब आते हैं हम अपने लास्ट चैप्टर पे। इस, इस वाले हमारी बुक है जो है एक प्ले प्रपोजल। प्रपोजल में से बहुत सारे इंपॉर्टेंट क्वेश्चन आ सकते हैं जो मैं आपको क्वेश्चन आंसर वीडियो में कराऊंगी। बहुत लेंदी चैप्टर मैं, मैं पढ़ाऊंगी बहुत शॉर्ट में, जिससे तुम्हें टाइम वेस्ट ना हो और क्वेश्चन जो आ रहे हैं वो ज़रूर पता चल जाएंगे। सबसे पहले प्रपोजल के तीन मेन करेक्टर्स को याद कर लो, ये बहुत इंपॉर्टेंट है। तो प्रपोजल एक एक्ट है, एक प्ले है जो है सिंगल एक्ट प्ले है, यानी कि एक ही सीन है इस प्ले के अंदर। एक रशियन शॉर्ट स्टोरी है और इसको लिखा है एंटन चेखव ने, ठीक है। इसके तीन मेन करेक्टर है। पहला है हमारा करेक्टर जो है चुबुकोव, ठीक है। फिर दूसरा है इवान लोमोव और तीसरी है नटालिया जो चुबुकोव की बेटी है, ठीक है। अब जो करेक्टर्स है उनसे हम मिल लेते हैं एक बारी। तो स्टीफन स्टेपानोविच चुबुकोव जो है वो एक बड़े लैंड ओनर है, यानी कि बहुत अमीर ज़मींदार हैं, और ये फादर है एक यंग लड़की के जिसका नाम है नतालिया, ठीक है। अब नतालिया कौन है? नतालिया बेटी है ऑब्वियसली किसकी? चुबुकोव जी की। ये बहुत फंसी है और बहुत ज़्यादा आर्ग्यूमेंटिव है, यानी कि बहुत चिड़चिड़ी सी लड़की है, बहुत ज़्यादा नखरे वाली लड़की और बहुत आर्ग्यूमेंटिव है, किसी की नहीं सुनती है, बहुत आर्ग्यू करती है। अब इसका मोस्ट मेन करेक्टर है हमारा आइवन वाइसिलोविच लोमोव, ठीक है। तो ये जो लोमोव है ये यंग मैन है, मतलब समझ लो तीस इकतीस साल का ही है ये।
थर्टी प्लस है ये, और साथ ही के साथ में जो है इसकी विश है कि ये नतालिया जो इसकी पड़ोसन है, यानी कि चुबुकोव जो लैंड ओनर है उनकी बेटी है, उससे शादी कर ले। और ये भी बहुत आर्ग्यूमेंटिव है और इसको बहुत हेल्थ इशूज़ है, इसकी दिल की धड़कनें तेज़ हो जाती है, इसे नींद नहीं आती है अच्छे से, और इसको कुछ अटैक्स होते हैं एनजाइटी के, तो इसकी तबीयत भी ठीक नहीं रहती है, ये प्रॉब्लम है इसके साथ। और ये जो है जाता है अब चुबुकोव जी के यहाँ पे रिश्ता मांगने के लिए नटालिया का, ठीक है। तो फर्स्ट आ गया आपका लुमोव एट चुबुकोव हाउस, ठीक है। जो चुबुकोव इसके पड़ोसी हैं, ये उनके यहाँ नतालिया का ये रिश्ता मांगने जाता है। तो जैसे ही उनके ड्राइंग रूम में जाता है तो बड़ा सज धज के तैयार होकर आया था। तो चुबुकोव अंकल पूछते हैं कि भाई बेटा तुम आज इतने दिनों बाद हमारे आए और इतने सज धज के आए हो, क्या बात है, क्या काम है? तो ये जो है उनको कहता है कि सर मुझे आपसे कुछ काम है, मैं इसलिए आया हूँ। तो चुबुकोव जो है, जो इसके पड़ोसी हैं, जो लैंड ओनर है, ये भी अमीर है, चुबुकोव जी भी अमीर है, बहुत खूब पैसा इन लोगों के पास, पर लालच नहीं, कम नहीं है। पैसा होना अलग बात है, लालची होना अलग बात है। इतना पैसा होने के बाद भी बहुत लालची और बहुत ही बदतमीज़ किस्म के लोग हैं ये। और ऐसे लोग हैं जो हमेशा ऐसे घरों में शादी करना चाहते हैं, अपने बच्चे की ऐसे रिश्ते बनाना चाहते हैं जो बहुत ही अमीर लोगों से शादी हो कि हमारी तो भाई इनकम बढ़ती रहे और बढ़ती रहे, ठीक है। तो ये लैंड ओनर चुबुकोव के यहाँ जाता है और ये भी लैंड ओनर है बहुत बड़ा, इसमें भी बहुत ज़मीनें हैं। जाके उन्हें जो है कहता है सर मुझे आपसे कुछ काम है। तो चुबुकोव अंकल जो है सोचते हैं कि भैया काम कह रहा है, मुझे कुछ कुछ पैसे मांगने ना आया हो मुझसे, मैं तो इसे कुछ पैसे नहीं दूंगा, अपने मन ही मन में सोचते हैं। बट फिर जो है ये इवान वैसिलिएविच लोमोव बहुत बातें घुमा घुमा के फाइनली बताता है कि मैं आपकी बेटी का रिश्ता मांगने आया हूँ। तो ये बहुत खुश हो जाते हैं, कहते हैं अरे वाह बेटा, मैं तो हमेशा से चाहता था तो हम तुम्हारा रिश्ता पक्का हो जाए, तुम्हारी और हमारी फैमिली तो बेस्ट फ्रेंड्स की तरह है, हम इतने सालों से साथ में हैं, हाँ पक्का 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 है मेरी तरफ से तो रिश्ता। और वो पूछता है कि आपकी बेटी मान जाएगी? तो कहते हैं हाँ वो तो तुम्हारे प्यार में पागल है, ज़रूर मेरी बेटी मान जाएगी। और चले जाते हैं वहाँ से अपनी बेटी को बुलाने के लिए, ठीक है। अब भी जो है आप देखो उनका रिएक्शन क्या हुआ, वो बहुत खुश हो जाते हैं चुबुकोव जी। और फिर जब चुबुकोव जी जो है बुलाने जाते हैं नटालिया को, तो Lomov thinks about Natalia and his life. तो लोमोव अकेले में बैठकर जो है जितनी देर उसके पापा नतालिया के नतालिया को बुलाने गए हैं सोचता है, वो सोचता है और एक्साइटेड हो जाता है, कहता है हाँ भाई अब मेरी शादी करने की उम्र आ गई है, मुझे शादी कर लेनी चाहिए। नटालिया जो है एक अच्छी हाउसकीपर बन जाएगी, बैड लुकिंग भी नहीं है, बहुत बुरी भी नहीं दिखती है, ठीक ठाक ही दिखती है, और वैसे भी मेरी इतनी एज हो गई है शादी करने के, ऊपर से मेरे हेल्थ इशूज़ भी इतने हैं, तो भाई मुझे शादी कर ही लेनी चाहिए। अपने आप को मना रहा है, मतलब इसे नतालिया से कोई प्यार नहीं है, ये मजबूरी में शादी कर रहा है क्योंकि उस वो पैसे वाली भी है, एक अच्छी हाउसवाइफ बन सकती है, बस ये सब सोच के, ठीक है। अब इतने में नतालिया आ जाती है, बट नतालिया को उसके पापा ने नहीं पता होता कि ये बेटा तेरा रिश्ता लेकर आया, नहीं वो उसको कुछ नहीं बोलते हैं वो। तो उसे लगता है कि पता नहीं कोई मर्चेंट आया है, कौन आया है, तो वो देखती है लोमोव है, तो परेशान हो जाती है क्योंकि वो अच्छे कपड़े नहीं पहने हुए थे, घर के कपड़े उसने पहन रखे थे, तो वो उसे एक्सक्यूज़ देती है मैं कुछ काम कर रही थी। तो लोमोव कहता है अरे कोई बात नहीं, कोई बात नहीं, ठीक है। अब वो आपस में बातें करते हैं, पहले ऐसी मौसम की बातें करते हैं, अपने फार्म की बातें करते हैं, इधर उधर बातें कर रहे होते हैं कि इतने में जो है लोमोव बताने की कोशिश करता है कि वो क्या कहने आया है। लोमोव कहते हैं नतालिया जैसे तुम्हें पता ही है हमारी फैमिली तुम्हारी फैमिली सालों से फ्रेंड रही है, और हमारा जो अब ये देखो, अब ये लाइन तुम बहुत ज़्यादा ध्यान से पढ़ लो। He tells Natalia that his oxen meadows touch Natalia's birchwood. अब बर्चवुड क्या हो गया, ये एक पीस ऑफ लैंड है, जैसे मैंने आपको बताया ये लोग ज़मींदार हैं, तो एक ज़मीन है जिसका नाम है बर्चवुड। क्या नाम है? बर्चवुड। कमेंट सेक्शन में कमेंट कर दो बर्चवुड। बर्चवुड जो है ये नतालिया ओरी की है, ठीक है, जो जो नतालिया की फैमिली है ना उसकी है ये। और जो ये ऑक्सन मीडोज है इस पे चलेगी पूरी लड़ाई। तो जो ये ऑक्सन मीडोज है ये बहुत छोटी सी ज़मीन है, कुछ इसकी ज़्यादा वैल्यू भी नहीं है। तो ये जो लोमोव है कहता है कि वो जो ऑक्सन मीडोज हैं वो तुम्हारे बर्चवुड से सटे हुए हैं, यानी कि उसके किनारे में लगे हुए हैं। तो हम इतने सालों से एक दूसरे को जानते हैं, हम मतलब पड़ोसी भी हैं एक तरीके से, हमारे लैंड भी एक दूसरे के साथ साथ में है, ऐसे बोलता है। तो इतने में नटालिया को गुस्सा आ जाता है। Natalia get serious and tells him that Oxen Meadows do not belong to him. अब नटालिया को गुस्सा आता है, कहती है ये क्या बात हुई, ऑक्सन मीडोज कब से तुम्हारे हो गए, ऑक्सन मीडोज हमारे हैं। तो अब इनकी फैमिलीज़ के बीच में इस छोटी सी ज़मीन ऑक्सन मीडोज को लेकर काफ़ी सालों से झगड़ा चल रहा है। क्या झगड़ा चल रहा है? तो उसको जो है लोमोव समझाते हैं। लोमोव कहता है कि नहीं नहीं ऐसा नहीं है, ऑक्सन मीडोज पे पहले झगड़े चलते थे, बट अब जो बर्चवुड और बर्ट मार्श के बीच में जो ऑक्सन मीडोज है अब वो हमारा है। और वो कहता है कि मेरी आंटी की जो ग्रैंड मदर थी उन्होंने ये मीडोज तुम्हारे फादर के ग्रैंड फादर के पेजेंट्स को वो किराए पे दिया था काम करने के लिए चालीस सालों के लिए। अब चालीस साल ख़त्म, अब ये तो ऑक्सन मीडोज मेरा हो चुका है। तो ये लाइन कर लो, ये रिलेशनशिप आप लर्न कर लो। आंट की ग्रैंड मदर ने जो है नतालिया के फादर के भी ग्रैंड फादर के पेजेंट्स को जो है वो किराए पे दी थी जगह काम करने के लिए चालीस साल के लिए। अब कहता है चालीस साल ख़त्म तो ऑक्सन मीडोज मेरे हैं, बट नटालिया नहीं मानती है। नटालिया कहती है नहीं मेरा है, वो लोमोव कहता है मेरा। इनकी लड़ाई होनी शुरू हो जाती है। इतने में चुबुकोव अंकल वापस आ जाते हैं। अब तुम्हें क्या लगता है चुबुकोव किसकी साइड लेगा? उससे लोमोव के लिए नीचे, भाई तो पता है तेरा दामाद है, उस लैंड की इतनी वैल्यू भी नहीं है, तुम तो इतने अमीर लोग हो, बट नहीं, ये भी बहुत लालची और बहुत ही ना मतलब ऐसे इंसान है जिन्हें दुनिया की कुछ समझ ही नहीं है। ये भी अब जो है लोमोव को भला बुरा कहना रखते हैं, गंदी गंदी बातें बोलते हैं, एक दूसरे की फैमिलीज पे आ जाते हैं, बहुत आर्ग्यूमेंट करते हैं। और लोमोव भी चुप नहीं रह रहा है, लोमोव को भी ये नहीं लग रहा है कि भाई मेरी शादी होगी इस लड़की से, अगर ये कह भी रही ऑक्सन मीडोज इसके तो कहने तो क्या दिक्कत है, नहीं ना, इतना अब फैमिली है तो आपस में प्यार बढ़ाओ ना, लड़ाई करके क्या मिलेगा, नहीं। ये भी बहुत लड़ता है, चुबुकोव अंकल भी बहुत लड़ते हैं, और ये धक्के मार के लोमोव को अपने घर से बाहर निकाल देते हैं। अब जैसे ही लोमोव को ये धक्के मार के घर से बाहर निकलते हैं तो चुबुकोव नतालिया को बताते हैं पर्पस ऑफ लोमोव विजिट। वो उसको बताते हैं बेटा ये तो तेरा हाथ मांगने आया था, तो तेरे से शादी करने आया था। तो वहीं पर जो नतालिया है उसके टेंट्रम्स बदल जाते हैं, उसके तेवर बदल जाते हैं। वो कहती है, रोने लगते हैं, कहती है बुला के लाओ उसको, बुला के लाओ वापस। और वो उसके फादर गुस्सा हो जाते हैं, कहते हैं अभी तो उसे धक्के मार के बाहर बुलाए हम वापस, तो कहती है नहीं लेकर आओ, मैं नहीं, मैं, मैं नहीं मानूंगी।
उसको बुला उसको अंदर
तो वो बड़े परेशान होते हैं, क्या करूँ मैं, बेटी का फादर हूँ, मानना तो पड़ेगा ही। वो लोमोव को फिर से बुला के लाते हैं। ये भी बेशरम है भाई साहब, इतनी गालियाँ खा के वापस आ जाता है। अब जब ये वापस आता है तो नतालिया बहुत प्यारी सी आवाज़ में कहती है हाँ मुझे समझ में आ गया, ऑक्सन मीडोज तो तुम लोगों की ही हैं। तो यहाँ पे जो है वो कहते हैं मैं ना प्रिंसिपल की बात है, मेरे लिए वो लैंड मैटर नहीं करता, मैं तुम्हें गिफ्ट कर दूंगा, बट मेरे हैं तो मैं इसलिए कह रहा था। अब जब वो जो है टॉपिक को बदल के कुछ बात करना शुरू करते हैं तो Lomov tells Natalia that his best dog costed him 125 roubles. वो बताता है उसको कि जो मेरा डॉग है, अब लोमोव के डॉग का नाम क्या है, लोमोव के डॉग का नाम है गेस, ठीक है, ये बात तुम याद रखना, लोमोव के डॉग का नाम है गेस।
G U E S S Guess और वो है 125 रूबल का। और जो नटालिया है उसके डॉग का नाम है स्क्वीज़र और वो है 85 रूबल का। तो वो जो है लोमोव और नटालिया की अब उनके डॉग पे लड़ाई होगी। लोमोव कहता है कि उसका डॉग गैस जो 125 रूबल्स का है वो बहुत बढ़िया है, बेस्ट है। और नटाल नटालिया कहती है कि नहीं, उसका डॉग जो है 85 रूबल्स का जो स्क्वीज़र है वो बेस्ट है, वो बहुत बढ़िया डॉग है। और जो है लोमोव इस बात को नहीं मानता, वो कहते हैं नहीं तुम्हारा डॉग जो है उसका अपर जॉ और जो लोअर जॉ है उसमें डिफरेंस है, तुम्हारा डॉग बेकार है और जो है वो अच्छी पेडिग्री का नहीं है। और नटालिया कहती है नहीं तुम्हारा डॉग जो गैस है वो अच्छा नहीं है। अब इनकी डॉग पे लड़ाई हो रही है, तो अब इतने में चुबुकोव अंकल फिर से एंटर कर जाते हैं। तो नतालिया पूछती है अपने फादर से, फादर फादर जल्दी बताओ किसका डॉग बेटर है, हमारा गैस बेटर है या इस, हम, हमारा स्क्वीज़र बेटर है या इसका गैस बेटर है। तो फिर से जो है चुबुकोव अंकल अपनी बेटी की साइड लेते, कहते हैं ऑब्वियसली हमारा डॉग बेटर है, इसका डॉग क्या बेकार है बिल्कुल वो तो। तो यहाँ पे इनकी फिर से आर्ग्यूमेंट होती है, फिर से एक दूसरे को बहुत गंदी गंदी बातें बोलते हैं। और इतने में ही लोमोव इतनी सारी लड़ाइयों के बाद, क्योंकि मैंने आपको बताया इसकी तबीयत भी ठीक नहीं रहती थी, ये बेहोश होकर गिर जाता है। अब ये लोग डर जाते हैं, भैया क्या हुआ, नटालिया रोना शुरू कर देती है, चुबुकोव अंकल परेशान होते कहते हैं कोई मुझे मार दो, गोली मार दो मेरे को, भैया क्या हो गया इस आदमी को, और भी बहुत कुछ बोल रहे होते हैं। उन्हें कोई परवाह नहीं थी कि वो मर गया, वो उन्हें सिर्फ अपनी चिंता थी। लोमोव को डिफिकल्टी हो रही थी ब्रीदिंग में, तो चुबुकोव उसको पानी पिलाते हैं और डॉक्टर को बुलाने की कह रहे होते हैं। और इतने में ही उन्हें लगता है कि भाई लोमोव को हल्का सा होश आ रहा होता है। जैसे उन्हें लगता है अरे इससे हल्का सा होश आ रहा है, क्या करते हैं नतालिया का हाथ लेते हैं, लोमोव के हाथ में रखते हैं, कहते हैं मेरी तरफ से रिश्ता पक्का करो तुम शादी। और वहीं पर लोमोव कहते हैं क्या हो रहा है, क्या हो रहा है, क्या हो रहा है, वो कहते हैं जल्दी जल्दी मेरी तरफ से रिश्ता पक्का, रिश्ता पक्का, किस कर लो एक दूसरे को, पक्का हो गया मेरी तरफ से रिश्ता। And they kissed each other and so they kissed each other और फाइनली हो गया भैया इन दोनों का तो इतना लड़ाई थे झगड़े थे भाई ठीक है रिश्ता करने को दोनों मान जाते हैं, ठीक है।
कर देते हैं।
अब वो आराम से बैठते हैं तो लोमोव अब इनका रिश्ता पक्का ना, अब तो शादीशुदा हो जाएंगे कुछ समय के अंदर। तो जो नतालिया फिर से कहती है कि मैं ना मेरा अब एक बार तो कह दो कि मेरा डॉग बेटर है तुम्हारे डॉग से, तो वो नहीं मानता है। लोमोव कहता है नहीं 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 मैं नहीं मानूंगा, मैं नहीं मानूंगा। तो अब चुबुकोव अंकल अपने सर्वेंट को कह के शैम्पेन मिलाते हैं, शैम्पेन खोलते हैं और प्ले खत्म होता है और तो पर्दे गिर जाते हैं बुक एंड। तो भाई तुम्हारी बुक एंड हुई है शैम्पेन खुलने के साथ में, जो चुबुकोव अंकल ने खोली थी। और विद दिस ये वाली पूरी बुक कंप्लीट होती है। अब भी इसके सारे के सारे क्वेश्चन आंसर्स की अलग वीडियो आएगी और साथ ही के साथ में जो ट्रायम्फ ऑफ सर्जरी वाली बुक है हमारी, यानी कि फुटप्रिंट्स विदाउट फीट, वो ही जल्द आने वाली है। तो जल्दी से मेरे चैनल को आके चेक कर सकते हो, क्योंकि मैं ऐसे क्विक रिविजन आपको करा रही हूँ जिससे चैप्टर आपके दिमाग में बस जाएगा। इंपॉर्टेंट क्वेश्चन भी प्रोवाइड कर रही हूँ, नोट्स भी गूगल ड्राइव में, so you can subscribe to the channel, like कर दो वीडियो को and wait for the next session. मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो में, बाय बाय। जो अभी कुछ देर में स्टार्ट हो जाएगा तो नोटिफिकेशन बेल को स्टार्ट कर लो।